हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना CA final advance financial management AFM का नया batch completely as per new syllabus. तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं इस बैच में अपनी क्या-क्या कवरेज रहने वाली है। तो इस बैच में जो अपना आईसीएआई का स्टडी मटेरियल है उसको अपन पूरा कम्प्लीटली कवर करने वाले हैं, यानी उसमें जो भी कंसेप्ट्स और क्वेश्चंस हैं वो सारे अपन कवर करेंगे। साथ ही जो भी इंस्टीट्यूट की आरटीपी, एमटीपी और एग्जाम पेपर्स हैं उनके भी सारे क्वेश्चंस इस बैच में कवर होंगे। यानी इस बैच को कवर करने के बाद आपको अलग से कुछ भी करने की नीड नहीं है, सब कुछ इसी में कवर होने वाला है। तो सर बैच के साथ यानी लेक्चर्स के साथ हमें क्या-क्या मटेरियल रेफर करना रहेगा, तो आपको सिर्फ दो चीज़ें रेफर करनी है लेक्चर्स के साथ, एक कंसेप्ट नोट्स और दूसरा क्वेश्चन बैंक। तो सबसे पहले मैं बता दूं जो कंसेप्ट नोट्स हैं इसके अंदर मैं आपको हर चैप्टर के डिटेल्ड कंसेप्ट दूंगा। साथ ही जो भी इंस्टीट्यूट स्पेसिफिक एडजस्टमेंट या ट्रीटमेंट करता है कहीं पे, वो सब भी इसके अंदर नोट करके मैं आप लोगों को दूंगा। तो कंसेप्ट नोट्स मैं आप लोगों को शेयर करवाऊंगा। बाकी क्लास में जब मैं कंसेप्ट को समझाऊंगा, उनको नोट डाउन करवाऊंगा, तो आप लिखना चाहो लिख सकते हो, आपके पास अगर टाइम है ज़्यादा ही। बाकी मैं शेयर करूंगा तो लिखने की ऐसा कोई नीड नहीं है। कंसेप्ट को बस आपको लेक्चर्स में सुनने और समझने पे पूरा फोकस देना है, तो ही आपको अच्छे से सब्जेक्ट पे कमांड बनेगी। इसके बाद जो क्वेश्चन बैंक है इसमें अपने सारे क्वेश्चंस रहेंगे इंस्टीट्यूट के SM, RTP, MTP, exam papers के विद सोल्यूशन। हर एक क्वेश्चन विद सोल्यूशन रहने वाला है और सारे के सारे क्वेश्चन 100% क्वेश्चंस मैं आपको क्लास में डिटेल में सॉल्व करवाने वाला हूँ। आपको होमवर्क में कुछ भी नहीं मिलेगा, होमवर्क में एक क्वेश्चन भी नहीं दिया जाएगा, सारे के सारे क्वेश्चंस मैं आपको क्लास में ही सॉल्व करवा दूंगा। उसका पर्पज़ ये है कि आपकी क्लास में ही प्रैक्टिस हो जाए, आपको सब्जेक्ट को अलग से क्लास के बाद फिर से वापस टाइम देने की जरूरत ना पड़े। इस पर्पज़ से मैं क्लास में ही अब की बार सारे सॉल्यूशंस आपको डिटेल में करवाने वाला हूँ। तो सर जैसे कंसेप्ट हमें सुनने पे फोकस करना है, ऐसे क्वेश्चंस भी हम सुन लेंगे। क्वेश्चन बैंक में तो है ही सॉल्यूशन, लिखने जरूरी थोड़ी है। तो यहाँ पे आलस मत दिखाना, यहाँ थोड़ी सी मेहनत कर लेना, एक रजिस्टर मेंटेन कर लेना अप्रोक्स 300 पेजेस का, जिसमें आप जब मैं क्लास में सॉल्यूशन करवाऊंगा आप उसे नोट डाउन करते जाना ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए। क्लास में सॉल्यूशन करवाने का पर्पज ही है कि आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाए। जब तक आपकी प्रैक्टिस नहीं होगी तब तक आपको मजा ही नहीं आएगा। प्रैक्टिस के बिना सब बेकार है, तो प्रैक्टिस जरूर से करनी है। क्वेश्चन का सॉल्यूशन नोट डाउन करना ही है आपको मैंडेटरी बेसिस पे, एक रजिस्टर बनाना है, उसी से प्रैक्टिस होगी। और रिवीजन के टाइम पे भी वही सॉल्यूशन काम में आएगा, क्योंकि क्वेश्चन बैंक में तो जो इंस्टीट्यूट ने सॉल्यूशन दे रखा है वो मिलेगा आपको नॉर्मली, और ये अपन पूरा डिटेल में प्रोसीजर के साथ नॉर्मल सॉल्यूशन करेंगे तो ये आपको रिवीजन में पूरी हेल्प करेगा। तो सॉल्यूशन आपको क्लास में नोट डाउन करना ही है मैंडेटरी बेसिस पे, तभी प्रैक्टिस होगी आपकी। इसके बाद जो क्वेश्चन बैंक है ना, उसमें मैंने हर चैप्टर को दो सेक्शन में क्लासीफाई किया है। सेक्शन ए जिसमें मैंने प्रैक्टिकल क्वेश्चन डाल दिए उस चैप्टर के, और उसके बाद फिर मैंने सेक्शन बी में सारे थियोरेटिकल क्वेश्चंस अरेंज कर दिए। ये हर चैप्टर वाइज आपको क्लासिफिकेशन मिलेगा। क्वेश्चन बैंक में एक चैप्टर है, पहले सेक्शन ए प्रैक्टिकल क्वेश्चंस मिलेंगे, फिर सेक्शन बी थियरी क्वेश्चंस। इस तरीके से आपको क्वेश्चन बैंक में क्वेश्चंस मिलेंगे और ये क्वेश्चन बैंक आपको हार्ड कॉपी में डिलीवर करवाऊंगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन बैंक का एक स्पेशल फीचर और है।
जो मैं कंसेप्ट नोट्स में आपको कंसेप्ट दूंगा वो टॉपिक वाइज अरेंज होते हैं। पहले ही कंसेप्ट, उसके बाद उससे लिंकेज वाला दूसरा कंसेप्ट, फिर उससे लिंकेज वाला एक और कंसेप्ट। इस तरीके से मैं कंसेप्ट नोट्स बनाता हूँ हर चैप्टर के, वो आपको मिलेंगे ही। तो सेम ऐसे ही क्वेश्चन बैंक में पहले जो कंसेप्ट नोट्स में टॉपिक मिलेगा उसी टॉपिक को पहले मैंने क्वेश्चन बैंक में डाला है और उसके सारे क्वेश्चन अरेंज करें, वो भी इजी टू हार्ड की तरफ। फिर जो दूसरा टॉपिक है कंसेप्ट नोट्स में, सेम वही टॉपिक आपको क्वेश्चन बैंक में मिलेगा, उसके इजी टू हार्ड की तरफ क्वेश्चन। यानी क्वेश्चन बैंक भी पूरा का पूरा हर चैप्टर वाइज मैंने टॉपिक बाइफर्केशन किया है। हर चैप्टर के अंदर क्वेश्चन बैंक में मैंने टॉपिक्स का बाइफर्केशन किया, टॉपिक्स की हेडिंग डाली है। पहले वो टॉपिक मिलेगा जो कंसेप्ट नोट्स में पहला टॉपिक है, दूसरा वो टॉपिक मिलेगा जो कंसेप्ट नोट्स में दूसरा टॉपिक है क्वेश्चन बैंक में भी, और उसमें भी इजी टू हार्ड की तरफ क्वेश्चन। यानी क्वेश्चन आपको सीक्वेंस में रहेंगे तो रिवीजन में दिक्कत नहीं आएगी। और क्लास में भी पता है क्या, अपन जैसे एक टॉपिक पढ़ रहे हैं तो ऐसा नहीं बोलूंगा कि ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन निकाल लो, ट्वेंटी फिफ्थ, ऐसा नहीं। अपन क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करेंगे क्योंकि क्योंकि अपना क्वेश्चन बैंक पूरा सीक्वेंस में टॉपिक वाइज अरेंज्ड है। तो पहले अपन क्वेश्चन वन करेंगे, टू थ्री फोर, इस तरीके से क्वेश्चन बैंक को सॉल्व करेंगे क्लास में भी, तो कुछ भी आपको दिक्कत नहीं आएगी और ना ही रिवीजन में आपको कोई दिक्कत आने वाली है। सिर्फ ये दो चीज़ें आपको फॉलो करनी है, नोट्स और क्वेश्चन बैंक, इसी में आपकी पूरी कवरेज है। स्टार्टिंग डे से लास्ट रिविजन तक यही आपको करना है। इसके बाद सर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डाउट सॉल्विंग एंड गाइडेंस का क्या रहने वाला है। तो डाउट सॉल्विंग एंड गाइडेंस के लिए देखो, सबसे पहले तो मैं आपको अश्योरेंस दे सकता हूं कि आपके डाउट्स आएंगे ही नहीं। सर ऐसा कैसे कह सकते हो डाउट्स आएंगे नहीं, क्योंकि मैं आपको क्लास में सारे कंसेप्ट डिटेल में पढ़ाने वाला हूं और एक एक क्वेश्चन अपन क्लास में ही सॉल्व करेंगे। सारे क्वेश्चन ही जब क्लास में सॉल्व हो जाएंगे, सारे कंसेप्ट क्लास में डिस्कस हो जाएंगे डिटेल में, तो डाउट्स ना के बराबर रहेंगे आपके, नेग्लिजिबल या आएंगे ही नहीं। और ये मैं अपने प्रीवियस एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। पर सर आपको लगे कि हमें तो सर थोड़े ऐसे हैं कि धीरे धीरे समझ आता है तो हमारे तो डाउट्स आएंगे। बिल्कुल डाउट्स अगर आते हैं, कोई भी आपको गाइडेंस चाहिए तो मेरा जो नंबर है, जो आप क्लास रजिस्टर करते हो उसके बाद जो मेल आएगा उसमें आपको मेरा नंबर मिल जाएगा। उस नंबर पे आप कभी भी व्हाट्सएप या कॉल कर लीजिएगा, आपको with in twenty four hours reply मिल जाएगा। कभी कभी तो इंस्टेंट रिप्लाई भी हो जाता है, बाकी विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स तो मैं हंड्रेड परसेंट आपको रिप्लाई करने ही वाला हूँ। तो डाउट्स में कभी भी आपको हेजिटेट नहीं करना है, शर्माना नहीं है। कुछ स्टूडेंट शर्मा जाते हैं, तो मैं आपकी एज का ही हूँ, आप अपना दोस्त समझ के मुझे कभी भी मैसेज करो डाउट, मैं हमेशा आपको रिप्लाई करने वाला हूँ। तो कोई भी डाउट आए, कोई भी आपको गाइडेंस चाहिए हो किसी भी सब्जेक्ट की, तो उसके लिए भी आप कभी भी मैसेज कर सकते हो। इसके अलावा आपको एक प्राइवेट टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी मिलेगा मेल में, जो स्पेसिफिकली क्लास स्टूडेंट्स के लिए होता है। इस ग्रुप को जरूर से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इसमें हम जो भी अपडेट्स या कोई गाइडेंस देनी होती है वो इसी ग्रुप में देते हैं, या फिर हम जो क्लास स्टूडेंट्स के लिए एक लाइव सेशन कंडक्ट करते हैं गाइडेंस का, वो जो लाइव सेशन का लिंक है वो भी इसी ग्रुप में शेयर किया जाता है। तो इस ग्रुप को जरूर से ज्वाइन कर लेना आप लोग, मेल में इसका लिंक आपको मिलेगा। इसके बाद सर सब्जेक्ट का रिवीजन कैसे करना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो यही है सर, सब कुछ कर लेंगे, लेक्चर देख लेंगे, बिना रिवीजन के तो मार्क्स ही नहीं आएंगे। तो रिवीजन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, बिना रिवीजन सब बेकार हो जाएगा। तो रिवीजन आपको करना है।
तो सबसे पहली चीज़ तो देखिए, ये जो सब्जेक्ट है ना बहुत ही आसान सब्जेक्ट है एएफएम। इस सब्जेक्ट में आप इजीली 80 प्लस टारगेट कर सकते हो। बहुत इजी, बहुत छोटा सा प्यारा सा सब्जेक्ट है, आराम से आप 80 प्लस मार्क्स ला सकते हो। बस जो मैं बताऊंगा ना वो फॉलो करते जाना आप। इस पेपर, इस सब्जेक्ट का जो पेपर आता है ना वो भी जनरली कॉपी पेस्ट ही होता है। कोई एक आध नया क्वेश्चन भी आया ना वो आप कंसेप्ट से आराम से सॉल्व कर सकते हो। तो ये पेपर बहुत ईजी पेपर है, तो ढंग से रिवीजन कर लेना, आप बहुत आराम से इसमें 80 प्लस मार्क्स ले आओगे। तो रिवीजन के लिए मैंने भी एक सिस्टम बनाया हुआ है। मैं आपको हर लेक्चर के एंड में 5 टू 10 मिनट्स जो भी उस लेक्चर में टॉपिक पढ़ाऊंगा उसमें रिवाइज करवाऊंगा 5 टू 10 मिनट्स में, और नेक्स्ट लेक्चर के बिगिनिंग में 5 मिनट्स में वापस से वो टॉपिक रिवाइज कराऊंगा जो अपने प्रीवियस लेक्चर में पढ़े होंगे। तो लेक्चर्स के साथ ही 2-3 बार आपका रिवीजन हो जाएगा टॉपिक्स का। इसके अलावा आपको भी एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपको खुद को भी एक रिवीजन का पैटर्न फॉलो करना है। वो क्या करना है, डेली बेसिस पे जैसे ही आप लेक्चर्स कंप्लीट करो, जो भी आपके लेक्चर्स आपने टारगेट किए डेली बेसिस पे, वो जैसे ही आप कंप्लीट करो उसके बाद आपको 15 टू 20 मिनट्स देके जो भी लेक्चर्स में मैंने कंसेप्ट पढ़ाए और जो क्वेश्चंस कराए वो गो थ्रू करने हैं। 15 से 20 मिनट लगेंगी डेली, लेकिन आपको ये करना है। इससे आपके सब्जेक्ट पे इतनी कमांड बन जाएगी ना कि आपका सब्जेक्ट टिप्स पे होगा, बहुत आराम से अच्छे मार्क्स स्कोर कर लोगे। इसके बाद मैं आपको डिटेल्ड रिवीजन वीडियो कंसेप्ट्स के देता ही हूँ, वो यूट्यूब पे मैं शेयर कर देता हूँ। तो आपको क्या करना है, जैसे ही एक चैप्टर कंप्लीट हुआ वो रिवीजन वीडियो सुना, नोट्स पढ़े और क्वेश्चन बैंक के सॉल्यूशन जो अपन ने नोट डाउन करे हैं वो गो थ्रू करें, आपको सब्जेक्ट में उस चैप्टर में दिक्कत ही नहीं आएगी कहीं पे भी। देन आपका पूरा सिलेबस जैसे ही सब्जेक्ट का कंप्लीट होता है, आपको अपने लेक्चर्स पूरे सभी कंप्लीट करने के बाद जो आपको फ्री टेस्ट मिला है CLASSES के साथ, वो फ्री टेस्ट लिखना है। उसी से आपको पता चलेगा कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, आपकी क्या परफॉर्मेंस आ रही है, कहाँ गलतियाँ कर रहे हो, तो वो सारा इवेल्युएशन उसी पेपर से होने वाला है। तो जैसे ही सारे लेक्चर्स कंप्लीट हो जाएँ आपके, वो पेपर जरूर आपको लिखना है, उसी से आपको आपकी परफॉर्मेंस पता चलेगी, क्या इंप्रूवमेंट करना है वो तभी पता चल पाएगा आपको। तो ये रिविजन का पैटर्न आपको इस तरीके से फॉलो करना है। सर अब पेपर का पैटर्न कैसे रहने वाला है एएफएम का, तो देखिए जो न्यू सिलेबस है इसमें आपके डिस्क्रिप्टिव जो क्वेश्चन है वो सेवेंटी फाइव, हाँ, सेवेंटी मार्क्स के रहेंगे। 70 मार्क्स के डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है। डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन मतलब नॉर्मल क्वेश्चन, जो क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चन है वही आएंगे और नॉर्मली आपको लिख के सॉल्यूशन करना है, जो अपन क्लास में सॉल्व करेंगे, जो क्लास में सॉल्यूशन लिखेंगे वो लिख के आना है। तो नॉर्मल है ये, तो आप आराम से कर ही लोगे। इसके अलावा सर 30 मार्क्स के फिर आपके एमसीक्यू आएंगे। तो सर एमसीक्यू आएंगे क्या, इससे डरने वाली बात है? बिल्कुल डरने वाली बात नहीं है। एमसीक्यू आ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात हो रहा है। सर अच्छी बात कैसे है? देखिए यहाँ पे कोई एमसीक्यू आपके एक एक लाइन वाले नहीं आ रहे कि कहीं से भी एक लाइन उठा के कुछ भी पूछ लिया, ऐसा नहीं। Normal case study based question आएगा, उसके बेसिस पे 4-5 एमसीक्यू पूछेंगे। एक एग्जाम्पल से बताता हूँ, अभी तो अपन ये सब्जेक्ट पढ़ा नहीं है, पर इंटर में आपने इस सब्जेक्ट का टच लिया है एफएम के नाम से, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसी का तो एडवांस लेवल है एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो इंटर में आपने एफएम पढ़ा है, उसमें सपोज आपका एक क्वेश्चन होता था weighted average cost of capital निकालने का। तो सपोज ऐसा एक क्वेश्चन दे दिया पूरा weighted average cost of capital निकालने का, और उसके बेसिस पे पूछा पहला एमसीक्यू बताओ इसमें कॉस्ट ऑफ इक्विटी कितनी है, चार ऑप्शन दे दिए, सही ऑप्शन पे गोला भरना है बस।
दूसरा पूछा कॉस्ट ऑफ डेट कितनी है, सही ऑप्शन पे गोला भरना है। लास्ट में पूछा डब्ल्यू ए सी सी कितनी है, सही ऑप्शन पे गोला भरना है। ऐसे पूरा केस स्टडी बेस दे दिया, तीन चार एमसीक्यू पूछे, बहुत आसान है। अब आपको सिर्फ रफ में कैलकुलेशन करके सही पे गोला भरना है, यानी जो एग्जामिनर कई बार कॉपी चेकिंग में गलती कर देता था वो सब नहीं होगी। आपको पूरा सॉल्यूशन डिटेल में लिखना होता था, वो सब इसमें थर्टी मार्क्स के लिए नहीं करना पड़ेगा। सही सॉल्यूशन पे गोला भरो, फुल मार्क्स लो, इतना बढ़िया काम हो जाएगा। तो आपके जो एमसीक्यूज हैं वो क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चन से ही बनाए जाएंगे, उसी से बनेंगे। इसके अलावा इंस्टीट्यूट के जो भी एमसीक्यूज होंगे वो सारे मैं आपको क्लास में प्रैक्टिस करवाने वाला हूँ, तो एमसीक्यूज़ के लिए भी आपको कोई टेंशन नहीं लेनी, यानी इस बैच में अपनी सारी कवरेज हो जाएगी, आपको इधर उधर से कुछ नहीं पढ़ना फिर। इसके बाद सर अब हमारे सब्जेक्ट का सिलेबस क्या है, ठीक है, आपने बता दिया बैच का, आप सब्जेक्ट का सिलेबस क्या है जो आप इस बैच में हमें पढ़ाओगे। तो देखिए सब्जेक्ट का सिलेबस मैंने यहाँ नोट डाउन कर दिया, चैप्टर्स का नेम। मैं ये चैप्टर्स का नेम रीड करने वाला नहीं हूँ और ना ही आपको बोलूँगा कि रीड करो, क्योंकि रीड करने पे आपको भी कुछ समझ में नहीं आएगा क्या चैप्टर्स हैं। जब पढ़ेंगे तो हर चैप्टर में मैं बताऊंगा कि क्या सीखने वाले हैं, क्या करेंगे, सब मैं आपको बताऊंगा। अभी बताने का कोई सेंस नहीं है कि इस चैप्टर में क्या पढ़ोगे क्या सीखोगे, सब मिक्सअप हो जाएगा। जब हम पढ़ेंगे तो आसानी से हम समझ जाएंगे, बहुत आसान से चैप्टर्स है, कहीं कुछ दिक्कत नहीं आएगी। इसमें से मेजरली चैप्टर्स जो हैं उसके आगे मैंने लिखा है प्रैक्टिकल, तो ये यहाँ से आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस बनेंगे। और कुछ चैप्टर्स ऐसे हैं जो प्योर थियरी के चैप्टर्स हैं, तो उनमें से थियरी क्वेश्चंस भी पूछेंगे, एग्जाम में थियरी क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो कुछ चैप्टर्स प्योर थियरी के हैं जहाँ से थियरी क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे। कई बार प्रैक्टिकल चैप्टर्स में भी थियरी पूछी जाती है, कुछ थियरी इनके अंदर भी है, तो वो भी अपनी लेक्चर्स में कवर होगी। तो लेक्चर्स में मैं सब कुछ कवर करने वाला हूँ, प्रैक्टिकल पोर्शन भी, थियरी पोर्शन भी, सब कुछ लेक्चर्स में कवर होगा। आपको लेक्चर्स के बाद कुछ अलग से नहीं पढ़ना, बस सिर्फ रिविजन करना है। तो प्रैक्टिकल थियरी सब कुछ लेक्चर्स में कवर होगा। अपन लेक्चर्स के स्टार्टिंग प्रैक्टिकल पोर्शन से करेंगे। सबसे पहले बैच में मैं आपको पूरा प्रैक्टिकल पोर्शन कंप्लीट करवाऊंगा सभी चैप्टर्स का, एंड then फिर हम थियरी पोर्शन के लेक्चर्स करेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से अपना सीक्वेंस चलने वाला है। ये था अपने नए बैच का इंट्रोडक्शन। अब अपन स्टार्ट कर लेते हैं अपना सब्जेक्ट पढ़ना। देखिए सब्जेक्ट का नाम मैंने आपको बताया एडवांस्ड फाइनेंशियल मैनेजमेंट। देखिए अभी आपको कुछ लिखना नहीं है, अभी तो सिर्फ मैं आपको कुछ ज्ञान की बातें करूंगा आपके साथ, थोड़ा बहुत आपको अब सब्जेक्ट के बारे में बता देता हूँ। सब्जेक्ट क्या है, हमने ये तो समझ लिया कि बैच कैसे क्या रन करेगा, सब बात हो गई। अब सब्जेक्ट की बात कर लें जिसके लिए बैच होने वाला है। तो अभी कुछ मत लिखो, नोट्स भी जब मैं लिखूंगा तो आपकी मर्जी हो तो लिख लेना वो नोट्स, बाकी वो मैं आपको शेयर करूंगा, तो लिखने की कोई नीड नहीं है। आपका फोकस सुनने और समझने पे होना चाहिए अच्छे तरीके से, बस वही चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए एडवांस्ड फाइनेंशियल मैनेजमेंट, इसको शॉर्ट में आप ए एफ एम बोल दो, पहले इसे एस एफ एम भी बोला जाता था। ठीक है, इंस्टीट्यूट ने अब नाम इसका ए एफ एम कर दिया, पर हमारी आदत है पहले से एस एफ एम बोलने की, तो कभी मैं एस एफ एम बोलूँ तो डर मत जाना कि सर कभी ए एफ एम पढ़ाते पढ़ाते आप कोई दूसरे सब्जेक्ट पे आ गए, इसी सब्जेक्ट का नाम है। ठीक है, तो ए एफ एम बोलूँ या एस एफ एम बोलूँ एक ही बात है। ठीक है, शॉर्ट में ए एफ एम बोलूँ या एस एफ एम बोलूँ एक ही बात है। अब कुछ नया करने के लिए उन्होंने थोड़ा सा नाम बदल दिया। तो एडवांस्ड फाइनेंशियल मैनेजमेंट ये आपका सब्जेक्ट है।
सर एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट ये सब्जेक्ट है, तो इस सब्जेक्ट में हम सीखेंगे क्या? सर जो मैंने सिलेबस बताया वही तो सीखेंगे, तो वो सिलेबस तो बहुत डिटेल के अंदर है, चैप्टर्स में जाएंगे, सीखते जाएंगे, बहुत ईजी है वैसे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पर है क्या, मतलब एक ओवरऑल बेसिस पे अगर ओवरव्यू दिया जाए सब्जेक्ट का तो सीखने को है क्या, तो वो मैं आपको बताता हूँ क्या सीखोगे। तो कहीं आपने पहले ये सब्जेक्ट पढ़ा है? बिल्कुल पढ़ा है, इसका टच लिया आपने। इंटरमीडिएट में आपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट करके एक सब्जेक्ट पढ़ा है, बिल्कुल वही सब्जेक्ट तो है, उसी का ही तो एडवांस्ड लेवल है ये। इंटर में जो आपने एफएम पढ़ा था ना, उसका एडवांस लेवल यहाँ पे फाइनल में है। तो इंटर में जो एफएम पढ़ा था वो इसका बेसिक रूप था, बेसिक लेवल था, उसका एडवांस लेवल। और सर उसका एडवांस लेवल यानी बहुत एडवांस चीज़ें सीखेंगे क्या? ऐसा कुछ एडवांस नहीं, नाम का एडवांस है, सब कुछ बेसिक बेसिक नॉर्मल नॉर्मल ही है, बहुत ईजी सब्जेक्ट है, तभी तो मैंने बोला ईजीली मार्क्स आ जाएंगे इसमें। बस जो बताऊंगा वो सब फॉलो करना आप, तो बहुत ईजी है। नाम नाम पे मत चले जाना कि एडवांस नाम है तो पता नहीं क्या एडवांस लेवल का सब्जेक्ट होगा, क्या टफ होगा, कुछ टफ नहीं, बहुत आसान सब्जेक्ट है, सबसे आसान मान लीजिए आप फाइनल लेवल पे आपका एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट सब्जेक्ट। तो आपने पहले पढ़ा है सर फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसी का एडवांस रूप बोल रहे हो, तो आपने टच लिया, यानी सब्जेक्ट में आप क्या सीखते थे? सर फाइनेंशियल मैनेजमेंट में आप जनरली डिसीजन मेकिंग की बातें करते हो। आपने इंटर में फाइनेंशियल मैनेजमेंट में पढ़ा होगा, थोड़ा सा बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना, एक बार याद करने की कोशिश करना, अभी ज्ञान की बातें कर रहे हैं, ठीक है, नॉर्मली सुन लेना। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में आपने सीखा होगा कि हमें बिजनेस चलाने के लिए पैसा चाहिए, तो पैसा कहाँ से लेके आए, जो पैसा हम लेके आए हैं उस पर हमारा कुछ कॉस्ट आएगी। अब कॉस्ट आ गई, पैसा लेके आ गए हम, इस पैसे को बिजनेस में इन्वेस्ट करना है तो बिजनेस में इन्वेस्ट कहाँ पे करें, कितना इन्वेस्ट करें, क्या रिटर्न मिलेगी, बिजनेस से इन्वेस्ट करने से क्या हमें प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है, ये सब आप डिसीजन लेते थे कि बिजनेस से बिजनेस में इन्वेस्ट करना है तो पैसा कहाँ से लेके आए, कहाँ इन्वेस्ट करें ताकि हमें कमाई हो, कितनी कमाई हो, रिटर्न हो, वो सब निकालना आप सीखते थे। तो ये होता है डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस। इस सब्जेक्ट में आप डिसीजन मेकिंग ही सीखोगे, वहाँ कुछ चीज़ों की नॉर्मल डिसीजन मेकिंग आपने देखी, बेसिक चीज़ें देखी एफएम के इंटर में, यहाँ आप और भी एक्स्ट्रा चीज़ों में और एडवांस लेवल की चीज़ों में डिसीजन मेकिंग करना सीखोगे, जो कि बहुत आसान है, बहुत आसान है आपकी डिसीजन मेकिंग, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं एक चीज़ आपको बताऊं, कुछ लोग अकाउंटिंग से इसे लिंक करते हैं, कुछ लोग अकाउंटिंग से इसे लिंक करते हैं, तो वो लिंक करना भी मैं आपको बताता हूं और आपको लिंक करना नहीं है। क्यों नहीं करना? क्योंकि मैं अकाउंटिंग और इसमें डिफरेंस बताता हूं आपको। देखिए अकाउंटिंग और एफएम जो है वो थोड़ा सा डिफरेंस है। जब एक ट्रांजैक्शन हम कर लेते हैं, ट्रांजैक्शन में एंटर हो जाते हैं, उसके बाद होती है अकाउंटिंग, यानी ट्रांजैक्शन हो गया तो एफएम का रोल नहीं है, फिर अकाउंटिंग का रोल आ जाता है कि जनरल एंट्री पास कर लो, बुक्स में रिकॉर्ड कर लो। लेकिन अगर ट्रांजैक्शन हुआ नहीं है तो वो होता है एनालिसिस वाला फेज, डिसीजन लेने वाला फेज, किस ट्रांजैक्शन में एंटर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, वहां पे एप्लीकेबिलिटी होती है इस सब्जेक्ट की, एफएम की, वहां ये सब्जेक्ट रोल प्ले करता है। एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। मान लीजिए मार्केट में एक मशीन मिल रही है वन लाख रुपीज़ की, तो अगर मैं इस मशीन को परचेज कर लेता हूँ तो ट्रांजेक्शन में मैं एंटर कर गया। अब इस सब्जेक्ट का रोल नहीं है, अब अकाउंटिंग का रोल है। ट्रांजेक्शन में एंटर कर गए, मशीन परचेज कर ली, परचेज की एंट्री पास कर लो आप अकाउंटिंग के अंदर, बात खत्म। इस सब्जेक्ट का रोल पता है कहाँ आएगा? मैं मशीन परचेज करने गया तो मैं देख रहा हूँ क्या ये वन लाख रुपीज़ की मशीन मुझे परचेज करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, इस मशीन को परचेज करने से मुझे कितना बेनिफिट मिलेगा बिजनेस में या कितना नहीं मिलेगा, वो सब कैलकुलेशन करना, यानी डिसीजन लेना कि क्या मुझे ये मशीन परचेज करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, वहाँ रोल आएगा इस सब्जेक्ट का। यानी ट्रांजैक्शन में एंटर होने से पहले ये सब्जेक्ट का रोल आता है, और ट्रांजैक्शन में जब आप एंटर हो जाते हो तो अकाउंटिंग का रोल आ जाता है। यानी अकाउंटिंग और फाइनेंशियल मैनेजमेंट को अब आप आगे से मिक्स मत करना। कुछ लोग मिक्स कर देते हैं, यहाँ पे बहुत सारी टर्म्स अकाउंटिंग वाली आ जाती हैं तो कुछ लोग मिक्स करने लग जाते हैं अकाउंटिंग की चीज़ों को, तो वो सब्जेक्ट को मिक्स करके सब बिगाड़ देते हैं। तो मिक्स नहीं करना है, बिल्कुल अलग चीज़ें हैं। डिसीजन मेकिंग सीख रहे हो, यहाँ किसी चीज़ की अकाउंटिंग नहीं करनी है, डिसीजन मेकिंग करनी है। तो बहुत सारी चीज़ें आप एनालाइज करोगे, अपनी तरफ से सोचोगे, फोरकास्ट करोगे चीज़ों का। डिसीजन मेकिंग में ऐसा ही होता है, ठीक है। आपको खुद से एनालिसिस करना पड़ेगा, वो सब मैं आपको सिखाऊंगा। अकाउंटिंग में तो क्या है, आपने ट्रांजेक्शन में एंटर करके फिक्स रूल बने हुए हैं, उसके बेसिस पे अकाउंटिंग कर दो। तो दोनों अलग चीज़ चलती है, दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं। यहाँ पे आपको डिसीजन मेकिंग सीखनी होती है, कोई दिक्कत की बात नहीं, आसानी से अपन करेंगे। सब्जेक्ट का मैंने आपको बताया कि सब्जेक्ट में आप क्या सीखोगे, एएफएम या एसएफएम इस सब्जेक्ट का अपना नेम है। अब देखिए आगे कुछ और बातें जो मैं अब आपको क्लैरिफाई कर दूँ, जिनसे कुछ स्टूडेंट्स इस सब्जेक्ट से डरते हैं। इस सब्जेक्ट से कुछ स्टूडेंट डरते हैं, सर फाइनेंशियल मैनेजमेंट वो भी एडवांस लेवल का, सर कैसे करेंगे हम, हमें तो इंटर का जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट था जिसे आप बेसिक बोल रहे हो, इसे एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट बोल रहे हो, हमें तो इंटर का एफएम ही आज तक ढंग से नहीं आता, जैसे तैसे करके हम इंटर पास कर लिए, वो सब्जेक्ट पास कर लिए, लेकिन हमें आज तक वो समझ में ही नहीं आया। अब आप बोल रहे हो उसका एडवांस लेवल, तो अब ये तो हमें समझ में ही नहीं आएगा, अब कैसे करें इस सब्जेक्ट को, आप तो ईजी बोल दिए थे, अब कैसे करेंगे। आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। मैं आपको ये बोल रहा हूँ, आपने ज़िंदगी में कभी एफएम नहीं भी पढ़ा ना, कोई बात नहीं, मैं आपको पूरा बेस से तैयार करने वाला हूँ, एक एक बेसिक से पूरा सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, इस सब्जेक्ट में एकदम तगड़ी कमांड बनवा दूंगा, आपकी कहीं दिक्कत ही नहीं आएगी। आप तो ये मान के चलो कि आपने कभी एफएम पढ़ा ही नहीं, मैं यही मान के चल रहा हूँ आपने कभी एफएम पढ़ा ही नहीं। तो इंटर में जो भी आपने पढ़ा नहीं पढ़ा कोई बात नहीं, यहाँ अपन पूरा बेसिक से पढ़ने वाले हैं। तो इंटर का जो एफएम है उसमें से कुछ चीज़ें यहाँ काम में आएंगी सर, तो उसका क्या करेंगे, है ना, क्योंकि एडवांस लेवल है तो जो बेसिक लेवल की चीज़ें कुछ ना कुछ तो कहीं पे काम में आ ही जाएंगी, तो आपको वो भी टेंशन नहीं लेनी। इंटर की जो बेसिक चीज़ें यहाँ काम में आएंगी ना, वो सब बेसिक्स मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, वो सारे बेसिक्स मैं आपको पढ़ाऊंगा। वो आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, फिर भी मैं आपको वो कवर करवाऊंगा ताकि सब्जेक्ट को आप इजीली हैंडल कर सको, क्योंकि मैं ये मान रहा हूँ आपने कभी एफएम पढ़ा नहीं है। इंटर का पूरा कोर्स नहीं पढ़ाऊंगा, इंटर के बेसिक्स पढ़ाऊंगा, ठीक है, इंटर के जो बेसिक्स यहाँ काम में आएंगे। तो स्टार्टिंग के दो तीन लेक्चर, अपने दो लेक्चर के लगभग बेसिक्स में ही कवर होंगे, ठीक है। दो लेक्चर में मैं आपको स्टार्टिंग के दो लेक्चर के लगभग लगेंगे, जिसमें मैं आपको बेसिक्स ही कवर करवाने वाला हूँ, एएफएम के पूरे बेसिक्स कवर करवाऊंगा, जिसके बेसिस पे अपन फिर सारे चैप्टर्स जब पढ़ेंगे ना तो कहीं आपको दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि आपके बेसिक्स पूरे तैयार हो चुके होंगे। तो आपको इंटर की एफएम की टेंशन नहीं लेनी, नहीं पढ़ी कोई बात नहीं, बेसिक्स हम वापस से पढ़ेंगे जो अपने काम में आएंगे।
इसके अलावा सर हमने सुना है कि जो ये सब्जेक्ट है ना, इसमें मैथमेटिक्स का बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है, बहुत ज़्यादा मैथ्स लगती है सर इस सब्जेक्ट के अंदर, हमने ऐसा सुना है। और हमारी तो मैथ्स एकदम हिली पड़ी है, हमें तो कभी स्कूल में सर मैथ्स समझ में ही नहीं आई, हमें मैथ्स समझ में नहीं आई तभी तो कॉमर्स में आए हम, और अब आप ये सब्जेक्ट पढ़ा रहे हो इसमें तो बहुत ज़्यादा मैथ्स इन्वॉल्व होती है। तो मैं आपको बता देता हूँ कोई ज़्यादा मैथ्स इन्वॉल्व नहीं होती, ये सब मार्केट में बस सिर्फ डराने की बातें हैं। बहुत बेसिक लेवल की मैथ्स तो हर जगह इन्वॉल्व होती है, वो आनी चाहिए आपसे। यहाँ पे कोई साइन थीटा कोस थीटा या इलेवन ट्वेल्थ में जो इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन ये सब, ये कुछ नहीं काम में आएगा, ये कुछ नहीं सोचना, कोई एडवांस लेवल की मैथ्स नहीं चाहिए, बेसिक मैथ्स आनी चाहिए। बेसिक मैथ्स में भी मैं आपको चार चीज़ें बता रहा हूँ, अगर वो आती हैं तो बस आपको कुछ और दिक्कत की बात नहीं है, आपका परफेक्ट है सब कुछ। प्लस माइनस मल्टीप्लाई और डिवाइड, ये चार चीज़ें करनी आनी चाहिए आपको। प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, ये चार चीज़ें अगर आपको करनी आती है मैथ्स की तो सब कुछ सॉर्टेड है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। ये चार चीज़ें आनी चाहिए और ये मैं मान के चल सकता हूँ ये चार चीज़ें तो आपको आती होंगी, क्योंकि ये चार चीज़ें सिर्फ इसी सब्जेक्ट में रिक्वायर्ड नहीं है, ये चार चीज़ें तो सभी सब्जेक्ट्स में रिक्वायर्ड है। अकाउंटिंग में भी इतना तो आना ही चाहिए ना, प्लस माइनस मल्टीप्लाई वहाँ पे भी होता है। कोई भी सब्जेक्ट आप उठा के देख लो, हर सब्जेक्ट में ये चार चीज़ें तो मैथ्स की आती ही हैं, काम में आती ही हैं हमारी, और ये चार चीज़ें आपको आती होंगी तभी आप फाइनल लेवल पे आए हो, ठीक है। तो इतनी मैथ्स आनी चाहिए और ये चार चीज़ें भी अपन प्रैक्टिस करेंगे। मैं आपको क्लास में ऐसे नहीं है कि एकदम डायरेक्टली अपन आगे बढ़ेंगे, इन चार चीज़ों को भी अपन प्रैक्टिस कर लेंगे, प्लस माइनस को भी, ठीक है, आप बोलोगे तो। इसके अलावा मैथ्स के भी कुछ बेसिक, मैथमेटिक्स के कुछ बेसिक जो स्कूल लेवल पे आपको सिखाए जाते थे, जो आज आपके काम में आते हैं इस सब्जेक्ट में, ठीक है, वो कहीं पे भी काम में आ जाते हैं। बिल्कुल बेसिक मैथ्स के टॉपिक्स होते हैं जो कि आप भूल चुके हो और उसके बेसिस पे आप एकदम बच्चों वाले क्वेश्चंस छोड़ देते हो कि ये क्वेश्चन टफ है, तो वो बेसिक मैथमेटिक्स भी मैं आपको पूरी रिवाइज करवाऊंगा, वो बेसिक मैथमेटिक्स भी मैं कवर करूंगा। तो स्टार्टिंग के जो दो लेक्चर्स मैं बोल रहा हूँ ना आपके, उसमें मैं यही बेसिक्स कवर करूंगा। एक तो इंटर के एफएम के बेसिक्स जो आपके काम में आएंगे, उन इंटर में जो एफएम के जो चैप्टर्स थे उनके कुछ बेसिक्स फ्लो उठाऊंगा, ठीक है, जो आपके काम में आने वाले हैं। वो चैप्टर्स के यहाँ कोई क्वेश्चन नहीं आएंगे, वो कहीं हेल्प करेंगे हमारी। और ऐसे ही मैथमेटिक्स के कुछ बेसिक्स जो आपने स्कूल लेवल पे कभी पढ़े थे बचपन में, सिक्स सेवन्थ एट्थ क्लास में, जो काम में आते हैं आपके, लेकिन आप भूल चुके होते हो, कोई बात नहीं, वो भी मैं आपको पूरे बेसिक्स रिवाइज करवाऊंगा, वो भी मैं आपको पढ़ाऊंगा, ताकि आपको इस सब्जेक्ट में कभी डर लगे ही ना। क्योंकि मैं इस सब्जेक्ट को आपके लिए सबसे ईजी सब्जेक्ट बनाना चाहता हूँ, क्योंकि ये वास्तव में है भी ईजी सब्जेक्ट, एट्टी प्लस मार्क्स अपन आराम से लेके आएंगे। तो चलिए अब अपन स्टार्ट करते हैं बेसिक्स से ही। अभी अपन कोई चैप्टर कुछ स्टार्ट नहीं कर रहे हैं, अपन बेसिक्स पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। एएफएम के बेसिक्स, बेसिक्स में आपको बस सिर्फ नॉर्मली जितना मैं बताऊंगा उतना सुनना है, उतना फोकस करना है, इसमें डिटेल में आपको घुसना नहीं है, ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है, क्योंकि ये बेसिक्स हैं जो आपको कहीं हेल्प करेंगे। ये आपके सब्जेक्ट का सिलेबस का पार्ट नहीं है कि मॉड्यूल में आपको ये सब मिलेंगे बेसिक्स जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, कुछ नहीं मिलेगा। ये मैंने खुद से दिए हैं ताकि आप सब्जेक्ट को कर पाओ। तो अपन दो लेक्चर्स इन पे लेंगे, तो इनको नॉर्मली पढ़ना है, नॉर्मल तरीके से जितना मैं बताऊं बस उतना ही फोकस करना है इन पे। तो बेसिक्स अपन स्टार्ट करते हैं, बेसिक्स ऑफ एएफएम या एसएफएम, आप कुछ भी बोल लीजिए।
बेसिक्स में पांच चीज़ें मैं आपको पढ़ाऊंगा, ratio analysis, interpretation of dividend, interpretation of interest rate, basic mathematics और टाइम वैल्यू ऑफ मनी। तो इसमें ratio analysis, interpretation of dividend, interest rate का interpretation, time value of money, ये सब इंटरमीडिएट में एफएम ने आपने कहीं ना कहीं पढ़ा है और ये चीज़ें यहाँ पे फाइनल में काम में आएंगी। तो बस उतना पोर्शन मैं यहाँ उठाऊंगा जो यहाँ पे काम में आएगा। इनका कोई ऐसा नहीं है कि रेशियो एनालिसिस का डिटेल यहाँ क्वेश्चन दे देंगे आपको कि एक क्वेश्चन दे दिया, रेशियोज निकालो, एनालाइज करो, ऐसा नहीं, कोई टेंशन मत ले लेना, ये कहीं पे काम में आएंगे। और काम में कैसे आएंगे, जब वो चैप्टर्स पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा। और कुछ कुछ मैं अभी से आपको बताने लगूंगा, जब ये बेसिक्स पढ़ाना भी स्टार्ट करूंगा तभी मैं आपको बताने लगूंगा कि ये काम में कैसे आएंगे, कहाँ हेल्प करने वाले हैं आपकी, ठीक है। ये आपको हेल्प करेंगे बाकी चैप्टर्स में, ना कि इनके ऊपर क्वेश्चन आएगा, ये पहले ही बता देता हूँ। और एक बेसिक मैथमेटिक्स है जो मैं आपको बताऊँगा, क्योंकि मैथ्स हम भूल जाते हैं। कुछ लोग जो मैथ्स में एक्सपर्ट होंगे तो उनकी बात अलग है, लेकिन मेजोरिटी स्टूडेंट्स मैथ्स भूल जाते हैं, तो वो भी मैं आपकी पूरी कवर करवाऊंगा। तो ये बेसिक्स में पांच चीजें अपन कवर करेंगे। सबसे पहले अपन रेशियो एनालिसिस से स्टार्ट करते हैं। पहली हेडिंग मैंने डाल दी है रेशियो एनालिसिस, ठीक है। बेसिक्स में पहली हेडिंग है रेशियो एनालिसिस। रेशियो एनालिसिस देखिए अब क्या है। आपने इंटरमीडिएट एफएम में पढ़ा है रेशियो एनालिसिस बिल्कुल, लेकिन सर याद नहीं है ना, तभी तो मैं करवा रहा हूँ यहाँ पे। अब रेशियो एनालिसिस में मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ। इंटरमीडिएट में आपके पूरा चैप्टर हुआ करता था जहाँ पे आपने डिटेल में बहुत सारे रेशियोज पढ़े हैं। तो पहली चीज़ तो मैं सारे रेशियोज यहाँ पे आपके नहीं लाने वाला। बेसिक्स का मतलब है जो इस सब्जेक्ट में काम में आएंगे आगे चैप्टर्स में, ये कोई चैप्टर नहीं है आपका। ये बार बार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को इसमें दिमाग ना लगाओ, ठीक है। ये कोई चैप्टर नहीं है, ये आपके काम में आएंगे बाकी चैप्टर में हेल्प करने के लिए, वो चीज़ है। तो जो जो रेशियोज काम में आएंगे केवल वो वो रेशियोज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। वो वो रेशियोज यहाँ मैं आपको नोट डाउन करवाने वाला हूँ जो जो आपके आगे इस सब्जेक्ट में हेल्प करेंगे। सारे रेशियोज अपन नहीं देखेंगे, ठीक है। उसके अलावा भी जो रेशियोज में देखो, रेशियोज में बहुत सारी अजम्पशंस होती थी, आपने अगर पढ़ा है इंटर में, थोड़ा बहुत ध्यान है कभी, तो बहुत सारी अजम्पशंस होती थी। तो यहाँ पे जो अजम्पशन हमारी CA final AFM में चैप्टर्स में लगेगी वो वाली अजम्पशन के बेसिस वाला रेशियो लिखवाऊंगा। आप बोलोगे कि सर आपने इस रेशियो में ये वाला फॉर्मूला लिखवाया है, पर हमारे इंटर के टीचर ने तो हमें ये वाला फॉर्मूला भी एक दिया था रेशियो में, आप फिर ये कैसे करवा रहे हो, वो सब भूल जाओ। इसलिए मैं आपसे यही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपने एफएम नहीं पढ़ा हो तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि यहाँ पे मैं उस अजम्पशन से रेशियो लिखवाऊंगा जो आपको CA Final AFM में हेल्प करेगा, ठीक है। यहाँ पे एएफएम के अकॉर्डिंग अपन देख रहे हैं, एएफएम में जो रेशियोज होंगे, एएफएम में जो क्वेश्चंस होंगे, उनकी अजम्पशन के बेसिस पे जो रेशियो के फॉर्मूलाज हैं वो वाले फॉर्मूलाज अपन लिखेंगे बस, ठीक है। लिमिटेड रेशियोज में लिखवाऊंगा और लिमिटेड अजम्पशंस के बेसिस पे जो अपनी चलेंगी वो उसी बेसिस पे मैं आपको समझाऊंगा। ये मैं पहले ही क्लैरिफिकेशन दे रहा हूँ ताकि आपके ऐसे डाउट्स ना आए। ये आपका चैप्टर नहीं है, सिलेबस का पार्ट नहीं है, ये मैं मेरी तरफ से करवा रहा हूँ, आपको इंटर की हेल्प मिल जाए जो जो आपको हेल्प चाहिए।
अब देखिए रेशियो एनालिसिस हमें समझना है, रेशियो एनालिसिस हमें रेशियो देखने कौन कौन से रेशियोज हैं वो सब अगर हमें कवर करने हैं तो उसके लिए देखिए जो रेशियोज है ना वो कहाँ से आते हैं। रेशियोज जो है ना वो इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट के आइटम्स के अकॉर्डिंग बनते हैं। रेशियोज किसके होते हैं? सेल्स के बेसिस पे रेशियो, प्रॉफिट के बेसिस पे रेशियो, एक्सपेंसेस के बेसिस पे रेशियो, डेट या इक्विटी के बेसिस पे रेशियो। थोड़ा बहुत अगर कहीं धुंधला धुंधला याद हो तो बस थोड़ा बता रहा हूँ मैं। तो इनके बेसिस पे तो रेशियो बनते हैं हमारे जो स्टेटमेंट्स होते हैं इनकम का और बैलेंस शीट का, इन स्टेटमेंट्स के आइटम के बेसिस पे ही रेशियो बनते हैं। अब ये फाइनल में कहाँ काम में आएंगे वो सब मैं आपको बताऊंगा, बस अभी मैं इतना बता रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको इनकम स्टेटमेंट बताता हूँ, इनकम स्टेटमेंट कैसे बनता है, इनकम स्टेटमेंट क्या होता है। तो इनकम स्टेटमेंट बनाना सर हमें काम में आएगा, कहीं पे कहीं बनाना नहीं है, उसके बेसिस पे रेशियोज की कैलकुलेशन होगी या कहीं और वो हेल्प करेगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा कैसे हेल्प करेगा। तो पहले मैं आपको इनकम स्टेटमेंट बता रहा हूँ। इनकम स्टेटमेंट को आप अकाउंटिंग सब्जेक्ट में क्या बोलते हो? Statement of profit and loss. यहाँ इनकम स्टेटमेंट क्यों बोल रहे हैं अपन? क्योंकि वहाँ प्रॉफिट लॉस जब आता है जब ट्रांजेक्शन में एंटर हो चुके होते हो। यहाँ हम ट्रांजेक्शन वगैरह कुछ नहीं कर रहे, यहाँ तो हम डिसीजन मेकिंग कर रहे हैं, ट्रांजेक्शन करें तो क्या होगा, तो उसके लिए हम एक फोरकास्टेड इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं कि हाँ इस तरीके से हमारी इनकम आ सकती है, इसलिए इसे इनकम स्टेटमेंट बोला जाता है। ठीक है, तो इस इनकम स्टेटमेंट को statement of P and L से मिक्स मत करना। आप कभी सोचो कि पी एंड एल का स्टेटमेंट तो सर अकाउंट्स में ये पढ़ा था, आप यहाँ पे ये पढ़ा रहे हो, ये सब्जेक्ट और वो सब्जेक्ट अलग है, इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ ताकि ये डाउट्स आपके ना आए। बस यहाँ इनकम स्टेटमेंट मतलब यहाँ के पर्पज से इनकम स्टेटमेंट, बस ये कहाँ हेल्प करेगा, कैसे हेल्प करेगा, वो सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। एक बार मैं लिखता हूँ, उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा सारी चीज़ें। ठीक है, एक बार मैं नोट डाउन करता हूँ। तो रेशियो एनालिसिस में मैं पहला पॉइंट लिख रहा हूँ, इनकम स्टेटमेंट। ये नोट्स आप चाहो तो मेरे साथ लिख सकते हो, बाकी आपको मैं शेयर कर दूंगा। ठीक है, for AFM purpose only. Income statement में आप लिखिए सबसे पहले सेल्स, इसमें से लेस करेंगे हम COGS, तो हमारा आ जाएगा ग्रॉस प्रॉफिट, या फिर इसे हम ग्रॉस इनकम या फिर ग्रॉस मार्जिन भी बोल सकते हैं। इसमें से आप लेस करेंगे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस।
Example admin, selling and distribution expense. तो आपको मिलेगा EBIT, जिसे आप PBIT भी बोल सकते हो, या फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट या फिर ऑपरेटिंग इनकम या फिर ऑपरेटिंग मार्जिन। इसमें से अगर आप लेस करोगे इंटरेस्ट एक्सपेंस तो आपको मिलेगा EBT, जिसे आप PBT भी बोल सकते हो या फिर टैक्सेबल इनकम भी बोल सकते हो। इसमें से आप लेस करोगे टैक्स तो आपको मिलेगा EAT, जिसे अपन पैट भी बोलते हैं, या फिर नेट प्रॉफिट, नेट इनकम या फिर नेट मार्जिन। इसमें से अपन लेस करेंगे डिविडेंड ऑन प्रेफरेंस शेयर्स, तो आपको मिलेगा EAT ESH, इसका मतलब earnings available to equity share holders. इसके बाद इसमें से आप लेस करोगे डिविडेंड ऑन इक्विटी शेयर्स, तो आपको मिलेगा रिटेन्ड अर्निंग्स, या फिर इसे आप बोल सकते हो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। ये इनकम स्टेटमेंट आप चाहें तो लिख सकते हैं पॉज करके। देखिए इनकम स्टेटमेंट एएफएम पर्पस से, सिर्फ एएफएम पर्पस से, अकाउंटिंग वगैरह से इसे लिंक मत करिएगा। अब ये इनकम स्टेटमेंट क्या बता रहा है, एक तरीके से टोटल इनकम किस तरीके से हमारी कैलकुलेट होके आती है पूरे बिजनेस की, उसकी हम बात कर रहे हैं। अब ये कहाँ कैसे हेल्प करेगा वो सब अपन बात करेंगे। तो आपके माइंड में ये नहीं आना चाहिए कि सर एग्जाम में ऐसे आएगा क्या इनकम स्टेटमेंट निकालने का, नहीं, बेसिक्स पढ़ रहे हैं, ये कहीं हेल्प करेगा, कैसे करेगा वो अभी मैं आपको बताऊंगा। देखिए इनकम स्टेटमेंट यानी इनकम निकालनी है तो इनकम कैसे, सबसे पहले हम हमारा प्रोडक्ट सेल्स करेंगे तो सेल्स आ गई। सेल्स में से अगर हम कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, जिसे शॉर्ट में आप सी ओ जी एस बोलते हो, जो गुड्स हमने बेच दिए उनकी कॉस्ट कितनी है, अगर वो लेस कर देंगे तो क्या आएगा, ग्रॉस प्रॉफिट, जिसे आप ग्रॉस इनकम या ग्रॉस मार्जिन भी बोल सकते हो। आप याद करो जो ट्रेडिंग अकाउंट में आप अकाउंट्स में करते हो वो भी यही होता है ना, बाई सेल्स सी ओ जी एस क्या होती है, opening stock plus purchases minus closing stock. तो आप सेल्स में से सेल्स वाले सारे खर्चे अगर हटा दो, सेल्स के खर्चे को हम बोलते हैं कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, जो कि होती है ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेज। इसमें से क्लोजिंग स्टॉक जो बच गया वो हटा दो तो बचा हुआ क्या था, जो ये आएगा वो क्या है, जो गुड्स हमने बेच दिए उनका खर्चा, उनकी कॉस्ट, यही तो है। अगर सेल्स में से ये हटा देते तो हमारा क्या आ जाता था, ग्रॉस प्रॉफिट। तो बस वही चीज़ आ रही है, ग्रॉस प्रॉफिट, ग्रॉस इनकम या ग्रॉस मार्जिन। अब ये आपको ये इनकम स्टेटमेंट हेल्प कैसे करने वाला है वो समझो। एग्जाम में कोई ऐसा इनकम स्टेटमेंट नहीं आएगा, बाकी चैप्टर्स में हेल्प करेगा। बाकी चैप्टर्स मान लो किसी भी चैप्टर का एक क्वेश्चन आया आपके पास जो इस सब्जेक्ट में आप पढ़ोगे, उस क्वेश्चन में आपको सेल्स वैल्यू की नीड है, सेल्स वैल्यू की आपको जरूरत है, बिना उसके आप वो क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते सपोज। और सेल्स वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन नहीं है, आपको गिवन है सी ओ जी एस और ग्रॉस प्रॉफिट। सी ओ जी एस और ग्रॉस प्रॉफिट क्वेश्चन में गिवन है, क्या आप सेल्स वैल्यू निकाल सकते हो? बिल्कुल निकाल सकते हो। कैसे निकाल सकते हो देखो एग्जाम्पल से, ये कुछ लिखना नहीं बस समझो। आपको सेल्स वैल्यू निकालनी है, आपको क्वेश्चन में दे रखी है सपोज सी ओ जी एस वन सिक्सटी रुपीज़ की, और आपको बताया कि आपका ग्रॉस प्रॉफिट है फोर्टी रुपीज़ का। तो आप बताओ सेल्स माइनस सी ओ जी एस अगर मैं करता हूँ तो आता है मेरा ग्रॉस प्रॉफिट। सेल्स मुझे चाहिए, मेरे पास है ही नहीं, मेरे को निकालनी है। सी ओ जी एस कितनी है वन सिक्सटी, ग्रॉस प्रॉफिट कितना है फोर्टी, बताओ सेल्स कितनी हुई। इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये आएगी टू हंड्रेड। सेल्स इक्वल्स टू, हमें सेल्स चाहिए तो ये माइनस वन सिक्सटी सामने वाली साइड में ट्रांसफर करें मैं इसमें, तो सामने वाली साइड में अगर कोई माइनस की चीज़ ट्रांसफर करते हैं तो वो प्लस में जाती है, यानी फोर्टी प्लस वन सिक्सटी यानी टू हंड्रेड। ये मैथ्स के जो बेसिक्स है ना, ये मैं एक पूरा डिटेल पूरा टॉपिक लिख के समझाऊंगा, अभी तो यहाँ पे बस ऐसे ही बताया नॉर्मली।
तो सेल्स आ गए टू हंड्रेड रुपीज़ की। आप वेरीफाई कर लो, टू हंड्रेड की sales minus C O G S one sixty की, तो फोर्टी रुपीज़ का ग्रॉस प्रॉफिट। तो बस यहाँ पे हेल्प करेगा ये इनकम स्टेटमेंट। इसमें तो कोई भी आइटम आपको दे सकता है और कोई आइटम आप निकाल सकते हो, आपके माइंड में फिट होना चाहिए कि किस तरीके से ये वर्क करता है, किस तरीके से चीज़ें निकल के आती हैं। इसके अलावा ये एक और जगह हेल्प करेगा। सर आप जानते हो सेल्स में से सी ओ जी एस हटा दे ग्रॉस प्रॉफिट आता है। एग्जाम में आ जाए कि ग्रॉस मार्जिन है वन लाख रुपीज़ का, तो अब आप बोलोगे यार ये ग्रॉस मार्जिन क्या चीज़ होती है, हमारे सर ने तो कभी पढ़ाया नहीं, क्या पढ़ाया है सर ने, कुछ ही नहीं पढ़ाया, ग्रॉस मार्जिन आ रहा है एग्जाम में और हमें सेल्स वैल्यू चाहिए सपोज, तो सर ग्रॉस मार्जिन से सेल्स वैल्यू कैसे निकालें, हमें तो सर ने कभी कुछ पढ़ाया ही नहीं ऐसा। तो भाई ग्रॉस मार्जिन ही तो ग्रॉस प्रॉफिट होता है। तो वर्डिंग भी मैंने यहाँ पे लिखवा दी कि ग्रॉस प्रॉफिट लिखा जाए क्वेश्चन में, ग्रॉस इनकम लिखा जाए या ग्रॉस मार्जिन लिखा जाए, सबका मीनिंग सेम है, ठीक है। इस तरीके से मैंने पूरा लिख दिया। इसके अंदर पूरा क्रक्स है जो आपके इस पूरे सब्जेक्ट में कहीं ना कहीं काम में आने वाला है, पूरा क्रक्स इस स्टेटमेंट के अंदर है आपके। आगे देखिए ग्रॉस प्रॉफिट आ गया। इस ग्रॉस प्रॉफिट में से अगर आप ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हटा दोगे, देखो ये तो हो गए जो गुड्स के जो आपने बेचे उनका खर्चा, इसके अलावा और भी तो ऑपरेटिंग खर्चे होते हैं बिजनेस के। ऑपरेटिंग खर्चे कैसे, एडमिनिस्ट्रेटिव नेचर का खर्चा, ऑफिस में मेरा स्टाफ बैठा है, अकाउंटिंग करने वाला स्टाफ बैठा है, इनकी सैलरी जा रही है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल जा रहा है, तो एडमिन खर्चे। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस, इसका एग्जाम्पल भाई मेरा गुड्स जो है मैं आगे कस्टमर को बेचता हूँ तो सेल्स कमीशन मेरा लगता है, या गुड्स कस्टमर को भेजने के लिए ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इंकर करनी पड़ती है, तो ये भी तो मेरे खर्चे हैं, तो बिजनेस के खर्चे ये भी हटाएंगे। तो ग्रॉस प्रॉफिट आया, उसमें बिजनेस के जो ऑपरेटिंग खर्चे थे वो सारे हमने हटा दिए, सारे बिजनेस के ऑपरेटिंग खर्चे हटा दिए, तो हमारे पास जो आता है उसे हम बोलते हैं EBIT, earnings before interest and tax. Full form क्या है, earnings before interest and tax, या फिर इसे आप PBIT भी बोल देते हो, profit before interest and tax. Profit है ऐसा प्रॉफिट जिसमें अभी तक हमने इंटरेस्ट का खर्चा और टैक्स का खर्चा लेस नहीं किया है। अभी तो हमने सेल्स में से COGS और अदर ऑपरेटिंग खर्चे हटाए हैं, इंटरेस्ट और टैक्स का खर्चा भी नहीं हटाया है, ठीक है। तो EBIT या PBIT, इसे हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी बोल सकते हैं, ऑपरेटिंग इनकम भी बोल सकते हैं, ऑपरेटिंग मार्जिन भी बोल सकते हैं। बस यही पर्पज है। क्वेश्चन में कभी ऑपरेटिंग प्रॉफिट लिखा आ जाए तो आप ये ना बोलो कि सर ने तो कभी ऑपरेटिंग प्रॉफिट पढ़ाया ही नहीं था, क्या था, हमें तो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, मान लो वो क्वेश्चन जिस टॉपिक का है ना, उस टॉपिक में आपको EBIT, EBIT की जरूरत थी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, और एग्जाम में क्वेश्चन आया उसमें आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट दे दिया वन लाख का। अब आप बोलो यार इंस्टीट्यूट ने ये तो क्वेश्चन ही गलत बना दिया, अब इसको तो कैसे सॉल्व करेंगे, इंस्टीट्यूट को पेपर ही बनाना नहीं आता। एक बच्चा बोलेगा इंस्टीट्यूट को तो पेपर बनाना आता है, हो सकता है सही चीज़ हो, हमारा सर ही बेकार है, उसको पढ़ाना ही नहीं आता। तो कोई भी गलत नहीं है। तो इस वजह से मैंने ये स्टेटमेंट बनाया, इसमें आपको पता चल जाए ऑपरेटिंग प्रॉफिट का मतलब ही EBIT होता है। तो इनमें तो कोई सी भी वर्डिंग मिल जाए सबका मीनिंग सेम है, ठीक है। EBIT, PBIT, operating profit, operating income या ऑपरेटिंग मार्जिन, समझ में आना चाहिए बस। ये स्टेटमेंट का पर्पज मैं बता रहा हूँ क्या पर्पज है। या मान लो आपको EBIT question में दे रखा है और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस दे रखे हैं, आपको ग्रॉस प्रॉफिट की जरूरत है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, आप निकाल सकते हो, ठीक है। सारी चीज़ें बस आपको कैलकुलेशन करनी आनी चाहिए, वो मैथमेटिक्स की बेसिक चीज़ें मैं आपको बता दूंगा, लेकिन इसका पर्पज़ मैं आपको समझा रहा हूँ क्या पर्पज़ है। ऐसा नहीं कि इनकम स्टेटमेंट आपसे बनवाएगा।
इसके बाद देखिए ईबीआईटी यानी earnings before interest and tax, interest और टैक्स का खर्चा लेस करने से पहले वाली अर्निंग्स। तो पहले इंटरेस्ट का खर्चा और लेस कर देते हैं अब, तो इंटरेस्ट का खर्चा मैंने इसमें से लेस किया, तो जो अर्निंग्स आएंगी इन्हें क्या बोलेंगे, अर्निंग्स बिफोर टैक्स, क्योंकि अब इंटरेस्ट का खर्चा तो लेस हो गया, टैक्स का नहीं हुआ, तो अर्निंग्स बिफोर टैक्स या फिर प्रॉफिट बिफोर टैक्स यानी पीबीटी, या फिर टैक्सेबल इनकम, टैक्सेबल इनकम भी इसे बोला जाता है, ये इनकम जिसके ऊपर टैक्स लगेगा, अभी टैक्स का खर्चा लगा नहीं है ना, तो इस पर टैक्स लगेगा, टैक्सेबल, टैक्सेबल इनकम, ठीक है। तो यहाँ पे अगर एग्जाम में वर्डिंग मिले ना टैक्सेबल इनकम, तो कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते रहते हैं कि सर इसे पैट माने कि पीबीटी माने कि पीएटी माने, ठीक है। कुछ लोग अजम्पशंस लेके आ जाते थे, तो वो सब यहाँ से रिजोल्यूशन मिल जाएगा, कोई अजम्पशन नहीं, इसका मतलब है पीबीटी, बस बात खत्म। अब पीबीटी में से अगर टैक्स हटा देंगे तो टैक्स का खर्चा और हटा दो, तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या अर्निंग्स आफ्टर टैक्स, ईएटी या पैट, जिसे आप नेट प्रॉफिट भी बोलते हो या नेट इनकम या नेट मार्जिन कुछ भी बोल सकते हो। अगर क्वेश्चन में ये कोई भी वर्डिंग मिल जाए, नेट प्रॉफिट, नेट इनकम या नेट मार्जिन, तो उसका मतलब क्या है, पैट दे रखा है। तो ये भी कई बार क्वेश्चन में डाउट रहता था कि सर नेट प्रॉफिट क्वेश्चन में दे रखा था, पता नहीं कि पैट था कि पीबीटी था, हमें क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए सपोज पीबीटी चाहिए, तो सर हमने तो इस नेट प्रॉफिट को पीबीटी अज्यूम कर लिया, भाई आप गलत हो, ये पैट था, आपको इसमें टैक्स वापस ऐड करना पड़ेगा तब आप पीबीटी में जा पाओगे। समझ में आया? तो यहाँ से आपको वो क्लैरिफिकेशन मिल रहा है। इसके बाद देखिए ये प्रॉफिट आ गया पूरे बिजनेस का, ठीक है, बिजनेस का प्रॉफिट आ गया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, सारे इंटरेस्ट के खर्चे, टैक्स सब कुछ पे कर दिया, प्रॉफिट आ गया बिजनेस का। अब इस बिजनेस के प्रॉफिट में से हम सबसे पहले अगर हमारे पास कोई प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स है, कोई प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स है कंपनी में, तो उनको डिविडेंड हम बांट देते हैं, उनका जो भी डिविडेंड होता है वो हम बांट देते हैं। बाकी जनरली मैं आपको बताऊँ ना, प्रैक्टिकल लाइफ में प्रेफरेंस शेयर्स होते ही नहीं है, ना के बराबर कोई एक आध कंपनी ने दे रखे होंगे, और एग्जाम में भी नहीं आएगा, कोई एक आध क्वेश्चन में प्रेफरेंस शेयर्स का पॉइंट आएगा वरना नहीं आएगा। तो जब भी हम क्वेश्चन करेंगे ना, प्रेफरेंस शेयर दिमाग में जबरदस्ती लाना भी मत कि आप प्रेफरेंस शेयर सोच के आप बोलो कि सर प्रेफरेंस शेयर होता तो क्या करते, होता तो क्या करते, वो सोचना ही नहीं है क्योंकि होगा ही नहीं। कोई एक आध क्वेश्चन में होगा, वो भी बहुत पुराने क्वेश्चन होंगे तो उनमें होगा, ठीक है, जो इंस्टीट्यूट अभी तक कॉपी पेस्ट करता जा रहा है इस वजह से, ठीक है। तो डिविडेंड प्रेफरेंस शेयर्स का बांट दोगे सबसे पहले। इसके बाद जो आएगा उसे आप बोलते हो E A T E S H short form में, जिसका फुल फॉर्म है earnings available to equity share holders. ऐसी अर्निंग्स, ऐसा प्रॉफिट जो इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए बचा हुआ है। समझना, देखो मैंने नेट प्रॉफिट कमाया, मैंने नेट प्रॉफिट कमाया सपोज सौ रुपये का, सौ रुपये का नेट प्रॉफिट कमाया, इसमें से मैं बीस रुपये, इसमें से मैं बीस रुपये दे देता हूँ प्रेफरेंस शेयर्स वालों को। सपोज बीस रुपये मैंने दे दिए प्रेफरेंस शेयर्स वालों को, प्रॉफिट कमाया उसी में से तो बांटूंगा, पहले प्रेफरेंस वालों को बांटा तो मेरे पास एट्टी रुपीज़ बच गए। ये एट्टी रुपीज़ पता है क्या है, earnings available to equity share holders. भाई धंधे ने प्रॉफिट कमाया, बिजनेस से मैंने प्रॉफिट कमाया, प्रेफरेंस वालों को बांटा, बाकी सारे खर्चे टैक्स वैक्स सब कुछ मैं पे कर चुका।
तो अब ये प्रॉफिट किसका है सर? मालिक का। और मालिक कौन होते हैं कंपनीज में? इक्विटी शेयर होल्डर्स। तो इक्विटी वालों का लिए है ये profit, earnings available to equity share holders. मालिक का ही तो है, जो लास्ट में प्रॉफिट बचता है वो किसका हक होता है उस पर? मालिक का। मालिक कौन होते हैं? इक्विटी वाले लोग। तो ये earning available to equity share holders है, मालिकों के लिए बचा हुआ प्रॉफिट, मालिकों के लिए बच गया ये प्रॉफिट। अब ये earnings available to equity share holders है, इसमें से अगर आप dividend on equity shares less कर दोगे, यानी मान लो इसमें से मैं मालिक लोगों को, मालिक लोग कौन है? इक्विटी शेयर्स वाले, मालिक लोगों को अगर मैं इसमें से डिविडेंड पे कर देता हूँ, सपोज इनको मैंने पे किया फिफ्टीन रुपीज़ का डिविडेंड मालिक लोगों को, तो अब ये जो बचेगा कितना बचा? सिक्सटी फाइव रुपीज़। ये क्या चीज़ है? ये क्या चीज़ है? देखो सबसे पहले नेट प्रॉफिट आया, उसमें से प्रेफरेंस वालों का डिविडेंड सल्टाओ, बचा हुआ प्रॉफिट किसका है? सब मालिक का है बस। मालिक कौन है? कंपनी का मालिक, इक्विटी शेयर होल्डर, सारा प्रॉफिट उसका ही एट्टी रुपीज़ का। अब मालिक लोगों का प्रॉफिट कंपनी में पड़ा रहता है, अगर मालिक लोगों को चाहिए खुद के यूज में लेने के लिए तो कंपनी उन्हें डिविडेंड के रूप में दे देती है। तो मालिक लोगों ने बोला हमें डिविडेंड के रूप में दे दो, तो इक्विटी शेयर्स वालों को डिविडेंड पे किया गया पंद्रह रुपये का। अब कंपनी के पास कितना प्रॉफिट बच गया? सिक्सटी फाइव रुपीज। इसे क्या बोला जाता है? इसे बोला जाता है रिटेन्ड अर्निंग्स या फिर अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। रिटेन्ड अर्निंग्स या अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, इसका क्या मतलब है सर? ऐसा प्रॉफिट जो कंपनी में ही रिटेन हो गया, मालिकों का है, ये पैसा भी मालिकों का है। ये मैं आपको बता दूं, ये सिक्सटी फाइव रुपीज पे भी हक किसका? मालिक का। मालिक कभी भी चाहे तो वापस निकाल ले, मालिक की मर्जी है ना, कभी भी चाहे तो बोलेगा कि भाई हमें बांट दो, मालिक का पैसा है, इक्विटी शेयर होल्डर्स का पैसा है। तो इसे हम बोलते हैं रिटेन्ड अर्निंग्स। ऐसा प्रॉफिट जो अभी हमने कंपनी में ही छोड़ दिया, कंपनी में ही पड़ा हुआ है, यानी बिजनेस में ही इन्वेस्ट हो जाएगा ये, ठीक है, धंधे में ही लग जाएगा। रिटेन्ड अर्निंग्स, धंधे में पैसा बचा लिया हमने, धंधे में ही लगा दिया। या फिर अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, ऐसा प्रॉफिट जो धंधे ने कमाया, मालिकों के लिए कमाया, लेकिन वो अनडिस्ट्रीब्यूटेड रह गया, अभी तक मालिकों को हमने डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया, कंपनी में पड़ा हुआ है, ठीक है। तो इनमें तो कुछ भी इसे बोला जा सकता है। तो क्वेश्चन में अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट वर्डिंग आ जाए या रिटेन्ड अर्निंग, समझ जाना कौन सी कैलकुलेशन की बात हो रही है इसकी, ठीक है। समझ में आया इस स्टेटमेंट का पर्पस? ये स्टेटमेंट आपसे निकलवाएगा नहीं, ये स्टेटमेंट कहीं ना कहीं काम में आ जाएगा। मान लो किसी क्वेश्चन में, अब कहाँ कहाँ काम में आएगा, कैसे काम में आएगा, वो सब मैंने एग्जांपल दिया आपको, और किस चीज़ को क्या क्या और बोला जा सकता है वो सब भी मैंने लिख दिया, तो अब कहीं पे भी कभी भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये डाउट तो कभी भी आना ही नहीं चाहिए कि सर ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिया हुआ है, हमें भी ईबीआईटी चाहिए था, वो कैसे निकालूं? भाई ऑपरेटिंग प्रॉफिट को ईबीआईटी बोलते हैं, ठीक है। ये सब डाउट कभी भी मत लाना आप। अब देखिए काम में कैसे आएगा, एक और एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए किसी क्वेश्चन में मुझे रिटेन्ड अर्निंग निकालने की जरूरत थी, ठीक है, रिटेन्ड अर्निंग के बिना वो क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो सकता, मुझे कोई कैलकुलेशन में उस रेस्पेक्टिव चैप्टर में रिटेन्ड अर्निंग कहीं ना कहीं जरूरत है कैलकुलेशन के लिए। अब क्वेश्चन में मुझे सेल्स की और ये सारी इंफॉर्मेशन दे रखी है और रिटेन्ड अर्निंग नहीं दे रखा, तो मैं ये पूरा प्रोसीजर करके रिटेन्ड अर्निंग निकाल सकता हूँ कि नहीं निकाल सकता? निकाल सकता हूँ, बस ये पर्पस था इसका।
तो ये बेसिक्स में तो कुछ चीज़ काम में आती है जो मैंने आपको बताया, और मुझे नहीं लगता अब इसमें कोई डाउट बचा होगा आपके। बिल्कुल बेसिक पॉइंट था, इसमें क्या ही था। ये बेसिक इंटर से उठा के मैं आपको एफएम के बेसिक्स बता रहा हूँ जो आपके काम में आएंगे। तो बिल्कुल बेसिक पॉइंट मैंने आपको बताया, क्लियर हो चुका होगा। अब इससे ज़्यादा आपने कभी इंटर में आपके टीचर ने कुछ इससे ज़्यादा पढ़ा हो या इससे कम पढ़ाया हो, वो सब माइंड से निकाल देना अगर आपको याद हो तो, क्योंकि मैंने बताया यहाँ हम advance financial management final level के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं, वहाँ जो जो रिक्वायरमेंट होगी उसके अकॉर्डिंग मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। ये मैं आपको प-, वापस क्लैरिफाई कर रहा हूँ, इंटर के लिए नहीं पढ़ा रहा कि आप इंटर के एग्जाम देने वाले हो तो उसके लिए पढ़ा रहा हूँ, ऐसा नहीं है। तो ये हो गया एक तो इनकम स्टेटमेंट। अब आगे बढ़ते हैं अपन। दूसरी चीज़ मैंने क्या बोली, रेशियो एनालिसिस करने के लिए हमें चाहिए बैलेंस शीट के आइटम्स। तो बैलेंस शीट मैं आपको बताता हूँ, एएफएम पर्पस से जो हमारी बैलेंस शीट बनेगी, balance sheet for AFM purpose only. AFM purpose से जो हमारी बैलेंस शीट है वो किस तरीके की दिखती है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए एएफएम पर्पस से मैं बैलेंस शीट की बात करता हूँ तो एक तो बैलेंस शीट आप कंपनीज की जब बात करते हो ना तो आप अकाउंट्स पे पहुंच जाते हो, और अकाउंट्स में आपने अब क्या फॉर्मेट पढ़ा है, वर्टिकल फॉर्मेट में बैलेंस शीट बनती है, तो वो सब यहाँ नहीं मिक्स करना। मैंने क्या बोला, एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट सब्जेक्ट से मिक्स नहीं करना। अकाउंटिंग अलग है और ये अलग है, बिल्कुल अलग पर्पज़ है इस सब्जेक्ट का, डिसीजन मेकिंग का पर्पज़ है। यहाँ कोई हमें बैलेंस शीट वगैरह बना के नहीं देनी है, यहाँ डिसीजन मेकिंग के लिए हम समझेंगे बैलेंस शीट के आइटम्स को डिसीजन मेकिंग के लिए। तो कभी भी बैलेंस शीट समझनी होती है तो पुराने हॉरिजॉन्टल फॉर्मेट में ही समझ में आती है, तो उसी फॉर्मेट में मैं आपको बैलेंस शीट समझाने जा रहा हूँ। तो बस समझने पे फोकस करना कि बैलेंस शीट के आइटम्स क्या क्या है। तो सबसे पहले आपके आती है लाइबिलिटी साइड, जिसे हम बोलते हैं इक्विटी एंड लाइबिलिटीज।
और दूसरी साइड में आपके पास होती है असेट्स। इक्विटी एंड लाइबिलिटीज़ का कॉलम हाँ मैंने थोड़ा बड़ा रखा है क्योंकि इसमें अपन थोड़ा ज़्यादा लिखेंगे। तो इसमें देखिए इक्विटी एंड लाइबिलिटीज़ एक बार मैं लिख देता हूँ पूरा, फिर एक्सप्लेन करता हूँ आपको। शेयर कैपिटल, इसमें always assume it as equity share capital in AFM. Then next point, reserves and surplus, reserves and surplus. Then next, debt. Next point आपका debt. Debt में आप लिखिए example debentures, bonds, borrowings, loan, etcetera. Last आप लिखिए इसमें current liabilities, example creditors, provisions, etcetera. Asset side में देखिए आप सबसे पहले fixed assets, then current assets, then preliminary expenses.
ये आपका टोटल हो जाएगा दोनों साइड में। देखिए एस एफ, हाँ, ए एफ एम के पर्पज़ से आपकी बैलेंस शीट जो है वो किस तरीके से रहेगी। एक तो हॉरिजॉन्टल मैंने बनाई है आपको ताकि समझ में आए, क्योंकि यहाँ समझने का पर्पज़ है, डिसीजन मेकिंग का पर्पज़ है, यहाँ कोई बैलेंस शीट बनाने का ऐसा नहीं कि बैलेंस शीट बनाना है आपको, कोई अकाउंटिंग करनी है, कोई रिपोर्टिंग करनी है, ये सब यहाँ रोल नहीं है आपका, ये पर्पज़ नहीं है यहाँ पे। तो पहले लाइबिलिटीज, इक्विटी एंड लाइबिलिटीज, दूसरी साइड में असेट्स। इक्विटी एंड लाइबिलिटीज में एएफएम के पर्पज से यहाँ पे चार चीज़ें बस आपके माइंड में रहनी चाहिए, चार चीज़ें रहती हैं बैलेंस शीट में, ठीक है। डिसीजन मेकिंग के लिए हमें बैलेंस शीट के आइटम को डिटेल्ड बाइफरकेट करके नहीं देखना होता, यहाँ हमें बस नॉर्मल तरीके से समझना होता है। एक तो शेयर कैपिटल, ठीक है, शेयर कैपिटल में भी आपको हमेशा अज्यूम करना है कि ये इक्विटी शेयर कैपिटल है। हमेशा आप क्या अज्यूम करोगे, सिर्फ इक्विटी शेयर कैपिटल होती है, प्रेफरेंस होती ही नहीं है। मैंने बोला ना प्रेफरेंस क्या है, प्रैक्टिकल लाइफ में भी लोग इशू करते ही नहीं है। इंडिया में मुश्किल से कोई एक आध कंपनी ने कर रखा होगा, वरना किसी ने भी इशू नहीं कर रखी। क्यों? क्योंकि देखो अगर किसी को लोन चाहिए तो बैंक से लोन ले लेगा, डिबेंचर्स वगैरह इशू कर लेगा, या फिर किसी को अपना कंट्रोल डाइल्यूट करना है, ओनर बनाना है तो इक्विटी शेयर्स इशू कर देगा। प्रेफरेंस शेयर बीच का रास्ता होता है तो बीच का रास्ता कोई नहीं अपनाएगा, इतनी मेहनत करेगा, प्रोसीजर भी बहुत लंबा चौड़ा होता है उसका, और कोई फ़ायदे की चीज़ भी नहीं है, इसलिए कोई उसे प्रैक्टिकल लाइफ में भी यूज़ नहीं लेता, तो ना वो प्रैक्टिकल लाइफ में काम में आती। और ऐसे ही एग्जाम में भी आपको किसी भी क्वेश्चन में प्रेफरेंस शेयर कैपिटल नहीं मिलेगी। कोई एक आध क्वेश्चन है पूरे सिलेबस में, एक आध क्वेश्चन बोल रहा हूँ, ठीक है, मुश्किल से मुश्किल दो तीन क्वेश्चन होंगे ज़्यादा से ज़्यादा मिला के, जिनमें प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कहीं ना कहीं काम में आ रही होगी थोड़ी बहुत, और वो भी पता कहाँ काम में आ रही होगी, डिविडेंड ऑन प्रेफरेंस शेयर वाले पॉइंट के लिए, बस इतना ही काम में आ रही होगी, इससे ज़्यादा कहीं काम में नहीं आ रही, ठीक है। तो आपको हमेशा शेयर कैपिटल दे रखी है तो क्या माननी है, इक्विटी शेयर कैपिटल, ठीक है। शेयर कैपिटल मतलब इक्विटी शेयर कैपिटल है आपके पास। इसके बाद रिजर्व्स एंड सरप्लस, यानी कंपनी ने जो भी प्रॉफिट वगैरह बनाए हैं, रिटेन्ड अर्निंग्स में पड़ा है अभी तक कमाया हुआ प्रॉफिट, वो सब रिजर्व्स एंड सरप्लस में होता है। रिजर्व, रिजर्व्स एंड सरप्लस भी किसके लिए होते हैं, इन इक्विटी वालों के लिए, ठीक है। शेयर, इक्विटी शेयर होल्डर्स का ही तो होता है रिजर्व्स एंड सरप्लस, वही तो मालिक होते हैं और मालिकों का ही पैसा है ये। इसके बाद दूसरी चीज डेट। डेट आपको देखने को मिलेगी। डेट यानी आप पैसा उठाते हो तो आप डेट से भी पैसा उठाते हो। डेट मतलब आपने लोन ले लिया, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स या कोई भी बोरोइंग्स कर ली, वो सब डेट होती है आपकी। इसके अलावा लास्ट चीज़ आपकी करंट लाइबिलिटीज़। करंट लाइबिलिटीज़ यानी क्रेडिटर्स या कोई प्रोविजंस वगैरह हैं वो सब। तो चार चीज़ें आपको एसएफएम में यानी एएफएम में, मैं आपको एसएफएम एएफएम कोई भी वर्ड यूज़ में लूँ, पहले ही बताया था मैंने, क्योंकि अपनी आदत है वो पहले वाली। तो आपको ये चार वर्ड से ज़्यादा चीज़ें नहीं देखनी, बस ये चार चीज़ें होती है अपनी इक्विटी एंड लाइबिलिटी साइड में।
इसके बाद असेट साइड में क्या है, असेट साइड में फिक्स असेट जो आप जानते हैं नॉर्मली पीपी वगैरह आपकी फिक्स असेट होती है। इसके अलावा करंट असेट्स जिसमें डेटर्स वगैरह आ गए आपके। देन प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस, देखिए प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस कोई असेट नहीं होती है, असेट्स में तो फिक्स असेट करंट असेट है। प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस तो देखो बहुत पुराने ज़माने में कोई चीज़ होती थी। क्या होता था, कंपनी के इनकॉर्पोरेशन से पहले के खर्चे हम असेट साइड में दिखाते थे और फिर बाद में उसे पी एंड एल में राइट ऑफ करते थे, पी एंड एल में बाद में खर्चा बुक करते थे, आपको याद हो रहा हो तो। आजकल ऐसा नहीं होता, आजकल डायरेक्टली जब भी खर्चा होता है तुरंत पी एंड एल में जाता है प्रीलिमिनरी एक्सपेंस, कभी भी बैलेंस शीट में असेट साइड में नहीं जाता। ये बहुत पहले दिखाते थे, तो सर आपने क्यों दिखाया, हमारा प्यारा इंस्टीट्यूट, प्यारा इंस्टीट्यूट है तो एक आध क्वेश्चन में इन्होंने दे रखा आपको प्रीलिमिनरी एक्सपेंस, ठीक है, के-, केवल एक आध क्वेश्चन में, पूरे सिलेबस में एक आध क्वेश्चन ऐसा आएगा जहाँ प्रीलिमिनरी एक्सपेंस भी बैलेंस शीट में दे रखा होगा, तो आपको एकदम से झटका नहीं लगना चाहिए क्या चीज़ हो गई, तो वो मैंने पहले ही नोट डाउन कर दिया, ठीक है। तो प्रीलिमिनरी एक्सपेंस ये असेट नहीं होती है, ये खर्चा है जिसको आप पी एंड एल में डालोगे, लेकिन बाद में, इसलिए एक बार हम असेट साइड में दिखा रहे हैं, ठीक है, बाद में पी एंड एल में डालेंगे, इसलिए एक बार असेट साइड में अपन इसे दिखा देते हैं। इसको कैसे क्या ट्रीट करेंगे अगर गिवन होगा वो सब अभी अपन आगे समझ लेंगे, क्लियर। तो एएफएम के पर्पज से बैलेंस शीट के यही आइटम्स है जो आपके दिमाग में होने चाहिए। Share capital, reserves and surplus, debt जहाँ से आप पैसा उठाते हो, बाकी करंट लाइबिलिटीज बिजनेस की, और असेट साइड में फिक्स असेट, करंट असेट ये असेट है। प्रीलिमिनरी एक्सपेंस भी हो सकता है कभी क्वेश्चन में दे दे, तो वो आपको ध्यान रखना है। तो ये बैलेंस शीट के आइटम्स हो गए। बैलेंस शीट को बनाने के क्वेश्चन ही आने वाले। अब ये हेल्प करेगी, कैसे हेल्प करेगी, कैसे समझने में हेल्प करेगी आपको बाकी रेशियोज वगैरह, वो अब मैं आपको बताता हूँ। अब हम रेशियोज के मेन पार्ट पे आते हैं, ठीक है। रेशियो एनालिसिस की अपन ने बात करी, इनकम स्टेटमेंट और बैलेंस शीट एएफएम के पर्पज से देखी। अब अपन रेशियोज के मेन पोर्शन पे आते हैं, ठीक है। रेशियोज में देखिए, अब अपन रेशियोज की बात करेंगे तो उसमें सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज़ें कैलकुलेट करना सिखाता हूँ। टोटल असेट, सबसे पहले मैं बताऊँ टोटल असेट्स क्या होंगी। सर असेट साइड का टोटल कर लो, वही है मेरी टोटल असेट, ऐसा नहीं। असेट साइड में प्रीलिमिनरी एक्सपेंस दे दे तो क्या होगा, वो असेट थोड़ी ना होती है, वो तो बस दिखा देते हैं, वो तो है खर्चा आपके पी एंड एल में जाएगा। तो टोटल असेट्स तो आपकी fix asset plus current asset यही होंगी। तो टोटल असेट आपको कहीं कभी रिक्वायरमेंट पड़े क्वेश्चन में, ठीक है, आपसे ऐसा नहीं है कि आपके पास क्वेश्चन आ गया बोलेगा टोटल असेट निकाल के दो, ऐसा नहीं है, ठीक है। मैं आपको हाथ के हाथ बताता जाऊंगा कि यूज़ कहाँ आ रहे हैं ये सब चीज़ें। यहाँ पे आपको इस सब्जेक्ट में कहाँ यूज आएगी, आपको मान लो टोटल एसेट की रिक्वायरमेंट है क्वेश्चन को कहीं पे सॉल्व करने के लिए, तो टोटल एसेट में आपको फिक्स एसेट और करंट एसेट क्वेश्चन में गिवन होंगी, उनका टोटल कर लेना है, क्लियर, बस बात खत्म। मतलब बिल्कुल बेसिक बेसिक चीज़ें आप खुद सोचते जाओ ये चीज़ें, लेकिन बस मैं आपको करवा रहा हूँ, ये नोट करवा रहा हूँ, क्योंकि इन बेसिक चीज़ों में ही हम अटक जाते हैं और इसकी वजह से इस पर हम जो ईजी ईजी चैप्टर है उनके क्वेश्चंस नहीं कर पाते फाइनल लेवल पर। देखिए अब नेक्स्ट टोटल लाइबिलिटीज़ क्या होती हैं। टोटल लाइबिलिटीज़, तो लाइबिलिटी साइड में देखिए, लाइबिलिटी साइड में देखिए इस बैलेंस शीट में लाइबिलिटीज में क्या रहे हैं ये दो आइटम, लाइबिलिटीज के आइटम तो ये दो ही है ना। शेयर कैपिटल तो शेयर होल्डर का जो पैसा है जो उन्होंने दिया था, reserve and surplus share holder का ही होता है, उनके लिए तो कमाया हुआ प्रॉफिट होता है रिटेन्ड अर्निंग्स वाला, तो ये इन्हीं का ही है शेयर कैपिटल वालों का, शेयर होल्डर्स का। तो लाइबिलिटी क्या है, डेट और करंट लाइबिलिटी, यही तो है जो बाहरी लोगों के, आउटसाइडर लोगों का पैसा है। डेट यानी जिनसे मैंने लोन, डिबेंचर्स वगैरह से पैसा रेज कर रखा तो उनको पे करना है। Current liabilities normal current nature वाली, ठीक है। तो ये आपकी टोटल लाइबिलिटीज है। डेट, टोटल लाइबिलिटीज में क्या आएगा, debt plus current liabilities, debt plus current liabilities. इसके बाद next point, working capital. Working capital equals to current assets minus current liabilities. Working capital का क्या मतलब है, current assets minus current liabilities. कभी हो सकता है क्वेश्चन में वर्किंग कैपिटल की जरूरत पड़ जाए। अब वर्किंग कैपिटल कैसे आती है आप जानते हो, current assets minus current liabilities. अब इसका रीज़न वगैरह मैं आपको थोड़ा सा दे देता हूँ, डिटेल में अपन नहीं जाएंगे किसी भी चीज़ पे क्योंकि ये बेसिक्स है जो आपके काम में आएंगे, ना कि सिलेबस का पार्ट। तो देखिए वर्किंग कैपिटल मतलब ऐसा पैसा जो आपने बिजनेस को ऑपरेट करने के लिए, वर्किंग में लाने के लिए लगाया हुआ है, बिजनेस में, बिजनेस में लगा हुआ है, बिजनेस के ऑपरेशंस में पैसा लगा हुआ है, बिजनेस के ऑपरेशंस में जो पैसा लगा हुआ है। देखिए बिजनेस के ऑपरेशंस में पैसा कैसे लगता है, मान लो मैंने किसी को सेल करी लेकिन उस बंदे ने अभी पैसा नहीं दिया, तो वो मेरा डेटा क्रिएट हो गया वन लाख रुपीज़ का सपोज। तो डेट वन लाख रुपीज़ मेरा बिजनेस में पैसा फंसा हुआ है ना, वो बाद में रिकवर होगा, तो मेरी करंट असेट, ठीक है, current asset, debt current asset होती है, तो करंट असेट में पैसा फंसा हुआ होता है हमारा, तो करंट असेट मेरा वर्किंग कैपिटल इन्वेस्टमेंट है। लेकिन ऐसे ही जैसे मैंने सेल करी वैसे ही मैं अगर कहीं से सप्लायर से माल परचेज करता हूँ और मैं उसको बोलता हूँ तेरे को बाद में पेमेंट करूंगा, तो अभी मैंने उसको पैसा दिया नहीं, तो वो मेरी बुक्स में करंट लाइबिलिटी क्रेडिटर खड़ा हो जाएगा, करंट लाइबिलिटी क्रेडिटर खड़ा हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे पैसा बचा लिया, यहाँ पे मेरा पैसा फंसा हुआ था डेटर के अंदर, पर यहाँ मैंने पैसा बचा लिया ना, अगर अभी पे कर देता तो मेरे पैसे का और आउटफ्लो हो जाता, लेकिन मैंने पैसा बचा लिया, अभी नहीं दे रहा मैं, क्रेडिटर को भी बाद में दूंगा। तो मेरा नेट पैसा बिजनेस में कितना फंसा हुआ है, डेटर माइनस क्रेडिटर, यानी current assets minus current liabilities. Example से मैंने बताया वर्किंग कैपिटल क्या होती है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट जो आपके बहुत बार काम में आएगा, नेक्स्ट पॉइंट देखिए अब आपका नेटवर्थ या फिर बुक वैल्यू, या फिर इसे हम बोलेंगे share holders fund, share holders funds या फिर इसे हम बोल सकते हैं equity. Net worth, book value, share holders fund या इक्विटी, इनमें से कोई भी वर्डिंग आए सबका मीनिंग सेम है। Net worth, book value, share holders funds या इक्विटी, इन चारों में से आपको कोई भी वर्ड देखने को मिले, इन चारों में से आपको कोई भी वर्ड देखने को मिले ना, सबका सेम मीनिंग है, सबका सेम मीनिंग है, कोई डिफरेंस नहीं है। सर ऐसा कैसे बोल रहे हो, हमने तो अकाउंट्स में ऐसा पढ़ा था, उस फलाने एक्ट में ऐसा पढ़ा था। मैंने क्या बोला, दूसरा सब्जेक्ट बीच में मिक्स मत करो, जब जिस सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ ना उसमें जो पढ़ा रहा हूँ बस वो मान लो आप, उतनी मेरी बात मान लो, आपको कभी भी जिंदगी में दिक्कत नहीं होगी इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में। इस सब्जेक्ट में डिसीजन मेकिंग के लिए हम बात करते हैं, और डिसीजन मेकिंग के लिए जो यहाँ मैं मीनिंग लिखवाऊंगा, net worth, book value, share holder funds, equity, चारों का सेम मीनिंग होगा। चारों में से कोई भी वर्ड क्वेश्चन में देखने को मिल जाए सबका सेम मीनिंग है। क्या मीनिंग है सर वो लिखो, share capital plus reserves and surplus minus preliminary expenses. Share capital plus reserves and surplus minus preliminary expenses, ये है इन चारों का मीनिंग। इन चारों का मीनिंग क्या है? Share capital plus reserves and surplus minus preliminary expenses. देखिए नेटवर्थ, नेटवर्थ इसके नाम से ही सोचो, नेटवर्थ कंपनी की नेट वैल्यू कितनी है, कंपनी के पास नेट पैसा कितना है, नेट पैसा कितना है। नेट पैसे का मतलब क्या होता है कि जो भी कंपनी की असेट्स हैं वहाँ से तो हमारे पास पैसा आता है और जो लाइबिलिटीज़ हैं उनको पे करके पैसा जाता है, तो नेट पैसा कितना है, नेट बुक वैल्यू, या फिर आप इसे बोल सकते हो शेयर होल्डर्स का पैसा कितना है, इक्विटी कितनी है, यानी इक्विटी यानी इक्विटी होल्डर्स का पैसा कितना है, शेयर होल्डर्स का, क्योंकि जो शेयर्स हैं वो इक्विटी ही हम मान के चलते हैं, हमेशा इक्विटी ही होंगे, प्रेफरेंस को दिमाग में कभी भी मत लाना, ठीक है। तो ये कैसे आएगा, देखो सिंपल सा है, इनका पैसा कितना होगा total, share capital plus reserve and surplus, यही तो पैसा है, minus preliminary expenses. Preliminary expense को माइनस क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि देखो शेयर कैपिटल शेयर होल्डर्स का पैसा है, रिजर्व एंड सरप्लस भी किनका होता है, शेयर होल्डर का ही तो पैसा होता है, इन्हीं का ही तो पैसा है, वही तो हम पता कर रहे हैं कंपनी में नेट पैसा कितना है इनका। माइनस प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस इसलिए क्योंकि ये खर्चा है जो कि असेट साइड में दिख रहा है, पी एंड एल में से जाना चाहिए, पी एंड एल में जाएगा कभी ना कभी, तो ये तो पी एंड एल यानी रिजर्व्स को कम करेगा, रिजर्व्स को कम करेगा यानी share capital plus reserves minus preliminary expenses. तो प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस अगर हो तो इसमें से माइनस हो जाएगा, ये आपकी नेटवर्थ है। इसको एक और तरीके से निकाला जा सकता है जो मैंने समझाया कि कंपनी की नेट वैल्यू, नेटवर्थ यानी टोटल असेट्स में से सारी लाइबिलिटीज पे कर दो, तो टोटल असेट्स क्या है ये, और टोटल लाइबिलिटीज क्या है ये दोनों। तो टोटल असेट्स यानी fix asset plus current asset minus total liabilities यानी डेट और करंट लाइबिलिटीज माइनस कर दो, तो भी सेम आंसर आएगा। आप खुद देख लो ना, सेम ही आंसर आएगा। बचेगा क्या, टोटल असेट्स में से अगर ये दो टोटल लाइबिलिटी चल गई तो शेयर कैपिटल और रिजर्व एंड सरप्लस बचेगा, और असेट साइड में एक प्रीलिमिनरी एक्सपेंस बचेगा, वो माइनस में अपने आप ही आ गया। तो आप total asset minus total liability करके भी निकाल सकते हो।
Total assets minus total liabilities. देखिए लिख देता हूँ मैं ये फॉर्मूला, और आप इसे निकाल सकते हो, total assets minus total liabilities, ऐसे भी इसे कैलकुलेट किया जा सकता है। मैंने रीज़न भी बताया। नेक्स्ट आ जाइए पॉइंट, अब आप seventh point, capital employed. Capital employed, अब ये क्या चीज़ है, देखो कैपिटल एम्प्लॉयड क्या चीज़ है, इसको मैं नोट डाउन करता हूँ फिर समझना आप। Share capital plus reserves and surplus plus debt minus preliminary expenses. एक और तरीका है निकालने का, वो भी लिख देता हूँ। और इक्विटी प्लस डेट और total assets minus current liabilities. देखिए अब कैपिटल एम्प्लॉयड क्या चीज़ होती है, इसका नाम से ही आपको समझ में आएगा कैपिटल एम्प्लॉयड क्या चीज़ है। कैपिटल एम्प्लॉयड मतलब बिजनेस में कितनी कैपिटल लगी हुई है, बिजनेस में टोटल पैसा कितना लगा हुआ है। तो सर कैपिटल मतलब शेयर कैपिटल की बात हो रही है कि नहीं, बिजनेस में टोटल कैपिटल यानी टोटल पैसा कितना लगा हुआ है। देखिए बिजनेस जो है अलग अलग सोर्सेज से पैसा ले सकता है। आप इक्विटी वालों से भी पैसा ले सकते हो शेयर्स इशू करके, आप डिबेंचर्स वालों से भी पैसा ले सकते हो, ठीक है, डिबेंचर्स इशू करके, आप बैंक से लोन भी ले सकते हो, आप बोरोइंग्स भी कर सकते हो, बॉन्ड्स इशू करके भी पैसा ले सकते हो, यानी डेट से भी पैसा लेते हो। पैसा तो आप सब जगह से लेते हो ना, डेट वालों से भी वही पैसा आता है और इक्विटी वालों से भी वही पैसा आता है, दोनों का नेचर अलग है, लेकिन पैसा तो बिजनेस के लिए इकट्ठा किया जाता है और फिर वो बिजनेस में लगाया जाता है। देखो कभी भी आपको बिजनेस चलाना हो ना, आपको बिजनेस चलाना हो तो आप फंड्स जो रेस करते हो, फंड्स जो हम रेस करते हैं बिजनेस में, वो हम डेट और इक्विटी इन दोनों जगह से करते हैं। और ये जो पैसा है, ये जो पैसा है ये फिर बिजनेस में इन्वेस्ट हो जाता है, ये पैसा जो है आपका बिजनेस में इन्वेस्ट हो जाता है। ठीक है, नॉर्मल तरीका है, डेट इक्विटी, इक्विटी से पैसा उठाओ, बिजनेस में इन्वेस्ट करो। तो हम वही बात करें, बिजनेस में टोटल पैसा कितना लगा हुआ है, कैपिटल एम्प्लॉयड का मतलब टोटल पैसा कितना लगा हुआ है बिजनेस में, तो यानी डेट प्लस इक्विटी दोनों का मिला के पैसा कितना लगा हुआ है। तो यानी आपकी बात पता है क्या करना है आपको, आपकी बात ये तीनों चीज़ें ले लेनी है, share capital plus reserve and surplus plus debt. Share capital और रिजर्व एंड सरप्लस तो शेयर होल्डर्स के आइटम हो गया, शेयर होल्डर्स की तरफ से इतना लगा हुआ है, डेट वालों का ये पैसा लगा हुआ है, माइनस प्रीलिमिनरी एक्सपेंस तो खर्चा है ना, रिजर्व्स को कम करेगा इसलिए माइनस, ये फॉर्मूला हो गया। यानी नेटवर्थ वाला जो फॉर्मूला था ना वो बिल्कुल सेम है ये वाला, बस इसमें डेट और ऐड कर दिया हमने, क्योंकि इसमें टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड की बात होती है, टोटल बिजनेस में कितना पैसा लगा हुआ है। तो इसको मैं शॉर्ट में बोलना चाहूँ तो इक्विटी प्लस डेट, इक्विटी अपन ने निकालना सीख लिया, नेटवर्थ को इक्विटी भी तो बोलते हैं, तो इक्विटी निकालना सीख लिया प्लस डेट और कर दो। या फिर हम इसे ऐसे भी निकाल सकते हैं, total assets minus current liability. देखो टोटल असेट्स ये है, ये मेरी टोटल असेट्स हैं, टोटल असेट्स में से अगर मैं सिर्फ ये करंट लाइबिलिटीज माइनस कर दूँ तो वही बचेगा क्या, capital employed, share capital, reserve and surplus, debt और प्रीलिमिनरी एक्सपेंस, यही तो बचेंगे। तो आप कैसे भी निकाल सकते हो, आपके माइंड में ये बैलेंस शीट छपी हुई होनी चाहिए, फॉर्मूलाज ये याद करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी आपको। ठीक है, इस पर्पज़ से मैंने बनाई थी, आपको सब चीज़ों के पर्पज़ धीरे धीरे समझ आने लगेंगे, और जब ये रेस्पेक्टिव चैप्टर्स में कहीं पे काम में आएंगे ना तब और समझ में आएगा कि हाँ क्या रोल था इसका। आगे देखिए अब आप लोग नेक्स्ट पॉइंट देखिए, मैंने आपको इनकम स्टेटमेंट और उसके बाद बैलेंस शीट बताई एएफएम के पर्पज़ से, और उस बैलेंस शीट से हमने कुछ आइटम्स निकालना सीखा। अब मैं प्रॉपर रेशियोज़ पे आ जाता हूँ, जो प्रॉपर रेशियोज़ अपन सीखने वाले हैं, जो प्रॉपर रेशियोज़ के बेसिक्स मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ इंटर के, जो कुछ कुछ यहाँ आपके काम में आएंगे सिर्फ वही मैं आपको यहाँ बताऊँगा। ठीक है, सारे रेशियोज़ अपन नहीं देखेंगे। सबसे पहले जीपी रेशियो, जीपी रेशियो इसका फॉर्मूला होगा आपका gross profit divided by sales multiply by 100। Gross profit divided by sales multiply by 100। सबसे पहले अपन ने देखा GP ratio, GP ratio gross profit divided by sales multiply by 100। इसके बाद एक और रेशियो लिखिए आप, COGS ratio equals to COGS divided by sales multiply by 100, या फिर COGS ratio को एक और तरीके से निकाला जा सकता है, और Hundred percent minus GP ratio और hundred percent minus GP ratio, ये आप लिखिए एक बार। अब समझिए जीपी रेशियो और सीओजीएस रेशियो क्या बताते हैं, क्या है। देखिए जीपी रेशियो सबसे पहले यानी full form gross profit ratio या फिर gross margin ratio, gross income ratio, कुछ भी बोल दीजिए। ये बताता है कि सेल्स का ग्रॉस प्रॉफिट कितना परसेंटेज है। हम अगर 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 सौ रुपये की सेल्स कर रहे हैं और ट्वेंटी परसेंट अगर मेरा जीपी रेशियो है, यानी सौ रुपये में मैं ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट कमाता हूँ, ग्रॉस प्रॉफिट, यानी ट्वेंटी रुपीज़ का ग्रॉस प्रॉफिट, ये बताता है। सिंपल सा है। आप ये इनकम स्टेटमेंट में देखो अपन क्या कर रहे हैं, ऊपर से स्टार्ट कर रहे हैं, gross profit divided by sales, बस ये कर रहे हैं अपन, सिंपल सा है। और सीओजीएस रेशियो क्या है, जो हमने गुड्स बेचे, जो हमने गुड्स बेचे उनकी कॉस्ट कितनी है सेल्स में से, तो COGS divided by sales multiply by hundred, simple सा, यानी जो गुड्स हमने सेल कर दिए उसका कॉस्ट परसेंटेज कितना है वो आपका आ जाएगा। और सीओजीएस रेशियो निकालने का एक और तरीका हो सकता है hundred percent minus GP ratio. ये कैसे आया, एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूँ। देखो मान लीजिए मेरी सेल्स मैं कर रहा हूँ, जो भी अपने ऊपर एक एग्जांपल लिया था थोड़ी देर पहले दो सौ रुपये की, और सीओजीएस है मेरी वन सिक्सटी रुपीज़ की, सो जीपी मेरा कितना आ गया, सेल्स माइनस सीओजीएस यानी फोर्टी रुपीज़। अब इसके बेसिस पे अपन देखते हैं जीपी रेशियो, ग्रॉस प्रॉफिट कितना आपका चालीस रुपये डिवाइडेड बाई सेल्स कितनी है टू हंड्रेड, परसेंटेज में आप निकाल लीजिए, ये आएगा आपका ट्वेंटी परसेंट, ये कितना आ रहा है आपका ट्वेंटी परसेंट। अब सीओजीएस रेशियो निकालो मैं, सीओजीएस रेशियो यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कितनी है वन सिक्सटी, सेल्स का कितना परसेंटेज है डिवाइडेड बाई सेल्स, यानी ये सेल्स का है एट्टी परसेंट, ये सेल्स का है एट्टी परसेंट। ये रेशियो क्या बता रहा है ट्वेंटी परसेंट, यानी जितनी सेल्स करोगे ना उसमें से ट्वेंटी परसेंट आप ग्रॉस प्रॉफिट कमा लोगे। और ये रेशियो क्या बता रहा है, जितनी सेल्स कर रहे हो ना उसमें एट्टी परसेंट तो कॉस्ट ही है आपकी, जो गुड्स आपने बेचे उसकी कॉस्ट ही है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है बस। अब सीओजीएस रेशियो निकालने का एक और फॉर्मूला है, क्या है, हंड्रेड परसेंट में से आप माइनस कर दीजिए जीपी रेशियो कितना आया था ट्वेंटी परसेंट, तो भी देख लो ये एट्टी परसेंट आएगा। सर ऐसा कैसे हुआ, क्योंकि ये दोनों रेशियो सेल्स का पार्ट बता रहे हैं। देखो क्या हो रहा है, हमने सेल्स करी, हमने सेल्स करी दो सौ रुपये की, इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया, सीओजीएस वन फोर्टी की और जीपी सिक्सटी का, सॉरी सीओजीएस आपकी है वन सिक्सटी की और जीपी है फोर्टी का अपने एग्जाम्पल में, ये तो किया है। तो सेल्स पूरी अगर हंड्रेड परसेंट है तो उसमें से जीपी अगर ट्वेंटी है तो बाकी क्या है एट्टी कॉस्ट है। सिंपल सी बात है, अगर सौ रुपये का मैंने माल बेचा उसमें बीस रुपये का अगर मेरा प्रॉफिट है, ट्वेंटी रुपीज़ का प्रॉफिट है, तो एट्टी रुपीज़ की क्या है कॉस्ट है। सिंपल सी बात है, ऐसे होगा। इसको ऐसे भी निकाला जा सकता है। अब जीपी रेशियो में भी सेम चीज़ अप्लाई हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट में से अगर आप सीओजीएस रेशियो हटा दोगे तो जीपी रेशियो भी आ सकता है, ठीक है, सेम चीज़ यहाँ पे भी काम करेगी। अगर हंड्रेड रुपीज़ की सेल करी और उसमें से मैं बोलूँ एट्टी रुपीज़ कॉस्ट है तो बचा हुआ ट्वेंटी रुपीज़ क्या है ग्रॉस प्रॉफिट। तो कैसे भी समझ लीजिए, बस ये मैंने आपको बता दिया। अब आगे आपको ध्यान रखना है, कभी एग्जाम में दे दे तो आपके काम में आएगा। अब एग्जाम में sir GP ratio COGS ratio calculate करवाएगा नहीं, हेल्प करेगा। कैसे हेल्प करेगा आप समझो, वो हेल्प भी आप, मैं आपको समझा देता हूँ। आपको सपोज एग्जाम में दे दिया जीपी रेशियो ट्वेंटी परसेंट बता दिया और ग्रॉस प्रॉफिट आपको बता दिया, सपोज ग्रॉस प्रॉफिट है आपका रुपीज़ फोर्टी का। आपको सेल्स चाहिए, आपको सेल्स फाइंड आउट करनी है। सेल्स फाइंड आउट क्यों करनी है सर? क्योंकि आपको हो सकता है कि जो क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हो जिस भी चैप्टर का, उसमें सेल्स की रिक्वायरमेंट है, उसके बिना क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो सकता। तो आपको सेल्स चाहिए और क्वेश्चन में ये इन्फॉर्मेशन दे रखी है। तो आप दिमाग चलाओ कि हमने बेसिक में जीपी रेशियो पढ़ा है, वो अप्लाई हो जाएगा। तो जीपी रेशियो का देखो फॉर्मूला लिखता हूँ मैं, GP ratio equals to GP divided by sales multiply by hundred. GP ratio कितना है? Twenty percent. जीपी कितना है आपका? फोर्टी रुपीज़ का। सेल्स मुझे निकालनी है, डिवाइड में सेल्स मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, बस। अब आप सेल्स बैलेंसिंग फिगर कैलकुलेट कर सकते हो, या मैं सप्लाई करनी पड़ेगी। बेसिक मैथमेटिक्स में मैं सिखाऊंगा कैसे होता है, अभी एक बार मैं कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। तो देखो सेल्स आपको चाहिए तो सेल्स को मैं इस साइड में ट्रांसफर कर रहा हूँ। तो ये सेल्स क्या है, डिवाइड के अंदर है, डिवाइड में नीचे है ना, तो सामने वाली साइड में ट्रांसफर करेंगे तो मल्टीप्लाई में चली जाएगी। तो ये आ जाएगी sales into twenty equals to सामने बचा फोर्टी इंटू हंड्रेड, यही तो बचा। अब मेरे को सेल्स के साथ ट्वेंटी है वो नहीं चाहिए, क्योंकि सेल्स तो निकालनी है, तो ट्वेंटी को सामने वाली साइड में ट्रांसफर करूँ। ट्वेंटी क्या है मल्टीप्लाई में है तो सामने वाली साइड में डिवाइड में चला जाएगा। तो सेल्स आएगी फोर्टी इंटू हंड्रेड यानी फोर थाउजेंड डिवाइडेड बाई ट्वेंटी। अगर इसे आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगी टू हंड्रेड रुपीज़। ये बेसिक मैथमेटिक्स भी पूरी सॉल्व करना, प्रैक्टिस करना भी सिखाऊंगा सब कुछ। अभी तो बस यहाँ बताया ये रेशियो को यूज़ कैसे लोगे। तो सेल्स निकाल लिया आपने टू हंड्रेड रुपीज़ की, तो बस वही तो थी। आपने देखो मैथ्स में क्या यूज़ किया, यही मैथ्स बस पूरे सब्जेक्ट में काम में आएगी, जो कि मैं बेसिक मैथमेटिक्स में आपको कवर भी करवाऊंगा। आप बताओ कोई एडवांस मैथ्स करी मैंने, बचपन की चीज़ें करी हैं, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड वाली चीज़ें और इक्वेशन सॉल्विंग। इक्वेशन सॉल्विंग कैसे होगी वो सब मैं आपको बेसिक मैथमेटिक्स में अच्छे से और करवा दूंगा, ठीक है, ताकि आपको दिक्कत ना आए। तो बस रेशियो कहाँ काम में आएंगे वो मैंने आपको इस एग्जांपल से बता दिया है। ऐसे सी ओ जी एस रेशियो। अब आगे बढ़ते जाते हैं, अब रेशियो का मतलब समझते जाएंगे, कहाँ कैसे काम में आएंगे वो आप समझ जाओ। हो सकता है मान लो जीपी रेशियो में आपको जीपी रेशियो दे रखा हो, सेल्स दे रखी हो और ग्रॉस प्रॉफिट के क्वेश्चन में रिक्वायरमेंट हो, आप निकाल सकते हो, ठीक है। किसी भी चीज़ की रिक्वायरमेंट हो आप बैलेंसिंग फिगर निकाल पाओगे, बस ये आप समझो, पर्पज मैंने आपको बता दिया। अब आगे अपन लिखते जाते हैं रेशियो, तो समझते जाते हैं फटाफट से, इसमें ज़्यादा अपने को टाइम देना भी नहीं है। नेक्स्ट रेशियो लिखिए आप, operating profit ratio. Operating profit ratio, इसका फॉर्मूला होता है आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट यानी EBIT divided by sales multiply by hundred. इसके बाद नेक्स्ट आप रेशियो लिखिए, ऑपरेटिंग रेशियो। ऑपरेटिंग रेशियो इसका फॉर्मूला होगा आपका C O G S plus operating expenses divide में sales multiply by hundred. Then next आप रेशियो लिखिए, net profit ratio, net profit divided by sales multiply by hundred. ठीक है, ये तीन रेशियो मैंने और लिखे हैं, अब इनको और अपन समझते हैं। देखिए अब आप लोग operating profit ratio, operating profit किसे बोलते हैं? ईबीआईटी। स्टेटमेंट में आइए, देखिए समझो बस अभी से फटाफट से। ऑपरेटिंग प्रॉफिट अपन ने ये निकाला, ऑपरेटिंग प्रॉफिट सेल्स का कितना परसेंटेज है, मतलब मैं अगर सौ रुपये की सेल कर रहा हूँ तो उसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना कमा रहा हूँ, यानी सारे खर्चे हटाने के बाद। तो बस ऑपरेटिंग प्रॉफिट यानी EBIT divided by sales multiply by hundred. एक होता है ऑपरेटिंग रेशियो। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में आप प्रॉफिट देखते हो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट कितना है सेल्स का। ऑपरेटिंग रेशियो में आप देखोगे कि सारे ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालने के लिए सारे जो भी खर्चे हुए हैं वो सेल्स का कितना परसेंटेज है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालने के लिए जो भी खर्चे हुए हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालने के लिए जो भी खर्चे हुए हैं वो सेल्स का कितना परसेंटेज है, वो बताता है ऑपरेटिंग रेशियो। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट यानी ईबीआईटी निकालने के लिए क्या क्या खर्चा किया आपने, सर एक तो सीओजीएस का खर्चा और एक ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस एडमिन सेलिंग वाले। तो COGS plus operating expenses divided by sales multiply by hundred, complete. ये होता है ऑपरेटिंग रेशियो। एग्जाम में कहीं पे आपको जरूरत पड़े, पर्पस मैंने आपको बताया बैलेंसिंग फिगर चीज़ें कैलकुलेट करने के लिए, और ध्यान से पढ़ना, ऑपरेटिंग रेशियो दे रखा है कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ये गलती मत कर देना, ठीक है, वो आपको ध्यान देना है। इसके अलावा नेट प्रॉफिट रेशियो ये बताता है कि सेल्स का नेट प्रॉफिट कितना परसेंटेज है। नेट प्रॉफिट ये अपन ने निकाला, सेल्स का कितना परसेंटेज है, यानी net profit divided by sales multiply by hundred. ज़्यादा कुछ है ही नहीं रेशियो में बताने के लिए, बस ये रेशियो आपको याद हो जाने चाहिए। याद करने के लिए मैं आपको लॉजिक्स दे रहा हूँ समझने के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके काम में आ जाएंगे। अब ऐसा भी नहीं है कि सर हर क्वेश्चन में काम में आएंगे, किसी क्वेश्चन में कोई एक आध क्वेश्चन में काम में आ गया, कोई किसी चैप्टर के किसी क्वेश्चन में काम में आ गया, कभी भी आ सकता है काम में, बस आपको पता होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हर क्वेश्चन में यही काम में आ रहे हैं, ऐसा भी नहीं होगा। अब आगे चलिए, इसमें समझिए, नेक्स्ट रेशियो आप लिखिए। नेक्स्ट आपका डेट रेशियो, और इसे हम debt to capital employed ratio भी बोलते हैं। डेट रेशियो या फिर debt to capital employed ratio भी इसे बोला जाता है। ये कैसे निकलता है आपका? Debt divided by equity plus debt.
नेक्स्ट रेशियो एक बार लिखिए आप लोग, इक्विटी रेशियो, और इसे हम बोलते हैं equity to capital employed ratio. ये आप कैसे निकालोगे? Equity divided by equity plus debt. Next आप लिखिए debt equity ratio, debt equity ratio, debt divided by equity. ठीक है, ये कुछ रेशियोज मैंने और लिखे हैं, आप समझिए। डेट रेशियो या फिर debt to capital employed ratio, पहले इसे समझते हैं। देखिए आपके बिजनेस में दो जगह से पैसा आता है, डेट यानी जो लोन, डेट का मतलब लोन नेचर, और इक्विटी मतलब जो कंट्रोल करते हैं कंपनी, शेयर्स जिनको अपन दे देते हैं इशू करके और वो कंपनी को कंट्रोल कर लेते हैं एक तरीके से, इक्विटी शेयर होल्डर। तो डेट रेशियो बताता है, यानी इसे हम बोलते हैं debt to capital employed ratio, यानी बिजनेस में जो टोटल पैसा लगा हुआ है, डेट और इक्विटी वालों का लगा हुआ है, उसमें से डेट का प्रपोर्शन कितना है, टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड में से डेट का प्रपोर्शन कितना है, वो बताता है डेट रेशियो या फिर debt to capital employed ratio. तो डेट का रेशियो यानी डेट कितनी है वो ले लो, डिवाइड में total capital employed debt plus equity, ये तो था कैपिटल एम्प्लॉयड में अभी तो लिखवाया है इक्विटी प्लस डेट, ठीक है, इक्विटी प्लस डेट ये मैंने ले ली। इक्विटी के अंदर सब कुछ आ गया, share capital plus reserve and surplus minus preliminary expenses, और डेट आई गई, ठीक है, टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड ले ली डिनोमिनेटर में मैंने। ऐसे इक्विटी रेशियो या equity to capital employed ratio बोलता है कि टोटल जो पैसा लगा हुआ है बिजनेस में यानी कैपिटल एम्प्लॉयड, उसमें से इक्विटी का प्रपोर्शन कितना है, उसमें से इक्विटी का प्रपोर्शन कितना है, यानी equity divided by equity plus debt, ठीक है। तो ये दो रेशियोज थे, इसको एग्जाम्पल से देखो मैं आपको बताऊं तो समझिए, अगर एक कंपनी में डेट है ट्वेंटी की, इक्विटी है एट्टी की, तो हंड्रेड की क्या हो जाएगी कैपिटल एम्प्लॉयड, यही तो है capital employed debt plus equity. तो डेट रेशियो पता है क्या बताएगा, डेट रेशियो, डेट रेशियो बोलेगा डेट है ट्वेंटी की, out of total, total company में पैसा हंड्रेड रुपीज लगा हुआ है, बाहर से हमने हंड्रेड रुपीज लिया, जिसमें से ट्वेंटी रुपीज डेट से ले रखा है, ट्वेंटी रुपीज डेट से ले रखा है, यानी point two zero, debt point two zero यानी ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट पैसा हमारा डेट से लिया हुआ है, बस ये रिफ्लेक्ट करेगा। और इक्विटी रेशियो क्या बताएगा, ठीक है, परसेंटेज में नहीं निकाला अपन ने, चाहो तो परसेंटेज में भी निकाल सकते हैं, परसेंटेज में निकालना है तो मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड कर देंगे। ये भी बेसिक मैथमेटिक्स में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, बेसिक मैथमेटिक्स में ये भी कवर करवाऊंगा। इक्विटी रेशियो देखो एट्टी डिवाइडेड बाय हंड्रेड यानी पॉइंट एट जीरो, यानी एट्टी परसेंट इक्विटी से पैसा लिया है। अब ऐसे ही एक होता है debt equity ratio, debt equity ratio, डेट इक्विटी रेशियो क्या बोलता है? कंपनी में जो डेट है वो इक्विटी का कितना टाइम्स है, कंपनी में जो डेट है वो इक्विटी का कितना टाइम्स है, यानी इक्विटी से जो पैसा लिया है उसका कितना टाइम्स पैसा हमने डेट से लिया हुआ है, ये रिफ्लेक्ट करता है। Debt divided by equity, debt equity ऐसे नाम आ रहा है ना, डेट और इक्विटी, यानी पहले डेट और फिर नीचे इक्विटी, बस बात खत्म। तो डेट इक्विटी याद करने का बहुत सिंपल तरीका होता है इन रेशियोज को। तो डेट न्यूमरेटर में ट्वेंटी डिवाइड बाय इक्विटी कितनी थी एट्टी, तो ये आ गया आपका वन बाई फोर, ठीक है, वन फोर्थ। इसको और अगर अपन सॉल्व करें डेसिमल्स में तो ये आ रहा है zero point zero zero point two five, zero point two five, twenty by eighty यानी one by four, normally zero point two five. अब ये वन बाई फोर कैसे आया वो सब मैं आपको बाद में बेसिक मैथ्स में बता दूंगा। ये फैक्टरिंग करना होता है, जैसे ट्वेंटी टाइम्स वन और ट्वेंटी फोर टाइम्स एट्टी होता है तो वन बाई फोर हो गया। वन बाई फोर को और सॉल्व कर लो या ट्वेंटी बाई एट्टी कर लो कैलकुलेट में पॉइंट टू फाइव। इसका मतलब क्या है, इक्विटी जितनी लग रही है ना उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट डेट हम लगा सकें। इक्विटी जितनी कंपनी में है उसका ट्वेंटी फाइव परसेंट डेट है, इक्विटी का ट्वेंटी फाइव परसेंट है डेट, पॉइंट टू फाइव, ठीक है। यानी अगर एक रुपये का वन रुपी इक्विटी से लिया है तो हमने point two five rupee, point two five rupee debt से लिया हुआ है, ये रिफ्लेक्ट कर रहा है। ये था आपका डेट इक्विटी रेशियो, ठीक है। रेशियोज का मीनिंग बहुत ईजी होता है, बस आपको याद रखने हैं रेशियोज, तो वो आपको रिवाइज करोगे तो याद हो जाएंगे, ऐसा कुछ स्पेशल है नहीं इनमें। नेक्स्ट लिखिए assets turnover ratio, assets turnover ratio, इसका फॉर्मूला आप लिखिए, सेल्स ब्रैकेट में जिसे हम टर्नओवर भी बोलते हैं, divide by assets multiply by hundred. Then next लिखिए एक बार, fixed assets turnover ratio equals to sales divided by fixed assets multiply by hundred. Then next आप लिखिए करंट असेट्स टर्नओवर रेशियो, जिसका फॉर्मूला होता है sales divided by current assets multiply by hundred. इसके बाद आप लिखिए Inventory turnover ratio, inventory turnover ratio, इसका आपका फॉर्मूला होता है C O G S divided by stock multiply by hundred. और नेक्स्ट लिखिए आप डेटर्स टर्नओवर रेशियो, इसका फॉर्मूला होता है आपका credit sales divided by debtors multiply by hundred. देखिए मैंने कुछ टर्नओवर रेशियोज लिखे हैं। सबसे पहले असेट्स टर्नओवर रेशियो, ये क्या बताते हैं आपको? असेट्स टर्नओवर रेशियो, जो भी टर्नओवर रेशियो आते हैं ना, पहली बात तो टर्नओवर का मतलब होता है सेल्स, ठीक है, सेल्स वैल्यू। तो टर्नओवर रेशियो जो होते हैं उनमें सबसे पहले ऊपर न्यूमरेटर में आता है टर्नओवर यानी सेल्स की वैल्यू, और डिवाइड में आता है वो चीज़ जिसका टर्नओवर रेशियो है। असेट्स टर्नओवर है तो डिवाइड में आ जाएगी assets, fixed assets turnover ratio है तो डिवाइड में आ जाएगा फिक्स्ड असेट्स, ठीक है। ये आपका फॉर्मूला है, याद करने का सिंपल सा तरीका है। टर्नओवर रेशियो में हमेशा हमेशा ध्यान रखना, टर्नओवर रेशियो में पहले न्यूमरेटर में सेल्स आती है, टर्नओवर आती है। क्यों? क्योंकि कई बार पता है क्या गलती हम क्या करते हैं, हमें ऐसी आदत पड़ी रहती है कि जो फॉर्म, हाँ, जिस रेशियो होता है, जो रेशियो होता है उसमें जो सबसे पहले लिखा होता है वो न्यूमरेटर में आता है। जैसे डेट इक्विटी रेशियो में डेट पहले था तो वो न्यूमरेटर में था और इक्विटी बाद में था तो वो डिनोमिनेटर में था। तो असेट्स टर्नओवर रेशियो में आप सोचोगे असेट्स पहले आ रहा है तो न्यूमरेटर में असेट्स और डिवाइड में टर्नओवर सेल्स, ऐसा नहीं होता। टर्नओवर रेशियो जितने भी होते हैं उनमें न्यूमरेटर में टर्नओवर यानी सेल्स आती है। अब ये बताते क्या है, सिंपल सा है मीनिंग समझ लीजिए। असेट्स टर्नओवर रेशियो ये क्या बताएगा कि मेरी जो असेट्स है उनसे मैं कितना टाइम सेल्स जनरेट कर पा रहा हूँ, मेरी असेट्स का मैं कितना टाइम सेल्स जनरेट कर पा रहा हूँ, मेरी असेट्स की जो वैल्यू है उनसे मैं कितना टाइम सेल्स जनरेट कर पा रहा हूँ, बस ये बताएगा, सिंपल सी बात है। मान लो मेरी असेट हंड्रेड रुपीज़ की है, मेरी असेट्स हंड्रेड रुपीज़ की है और सेल्स वैल्यू है मेरी, मैंने जो सेल्स करी है ड्यूरिंग द ईयर one hundred ten rupees की सेल्स करी है, तो असेट्स जो टर्नओवर रेशियो आएगा, असेट्स टर्नओवर रेशियो ये आएगा आपका sales one one zero divided by asset hundred multiply by hundred, तो ये आपका आएगा one one zero percentage, one one zero percentage, यानी असेट्स का हम one hundred ten percent sales कर रहे हैं, असेट्स का one hundred ten percent sales कर रहे हैं, और जो कि ऑब्वियसली दिख भी रहा है, असेट सौ रुपये की इसका वन हंड्रेड टेन परसेंट क्या होगा, एक सौ दस रुपये ही आएगा, ठीक है। यानी असेट का मैं बोलना चाहूँ अगर बिना परसेंटेज में बोलूँ तो वन पॉइंट वन टाइम असेट्स जितनी वैल्यू है ना उसकी वन पॉइंट वन टाइम्स मेरी सेल्स होती हैं। असेट्स जो है मेरे को वन पॉइंट वन टाइम सेल करके देती हैं अपनी वैल्यू का। तो इसे अपन इस तरीके से इंटरप्रेट करते हैं। एग्जाम में कैसे काम में आएगा, वही सेम चीज़, असेट्स टर्नओवर रेशियो दे रखा है, मान लो सेल्स दे रखी है आपको, असेट्स की वैल्यू की जरूरत है वो निकाल सकते हो, कैसे भी निकाल सकते हो, बैलेंसिंग फिगर सेम उसी तरीके से। ऐसे ही अब next fixed asset turnover ratio sales divide by fix asset, current asset turnover ratio sales divide by current assets.
अब इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो देखो, अब ये अलग हो जाएगा। अब इसमें ऐसे नहीं कर सकते sales divide by inventory, inventory का मतलब स्टॉक, ऐसा नहीं होता। यहाँ पे थोड़ा चेंज हो जाएगा। जो स्टॉक होता है इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो, इन्वेंट्री का मतलब स्टॉक, स्टॉक जो है उसको आप किस पे रिकॉर्ड करते हो, कॉस्ट पे रिकॉर्ड करते हो, और सेल्स आप जो कर रहे हो वो एक्चुअल सेलिंग प्राइस पे कर रहे हो। तो आप जब स्टॉक से इसे कंपैरिजन करोगे तो जो सेल्स है उसे भी कॉस्ट पे रिकॉर्ड करो, सेल्स है उसे भी कॉस्ट पे लो फॉर्मूला के अंदर। सेल्स को कॉस्ट पे लेने का मतलब क्या है, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, कि जो हमने गुड्स बेचे हैं उनकी कॉस्ट क्या थी, COGS। तो COGS divided by stock multiply by hundred, ठीक है। इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो में न्यूमरेटर में सेल्स की जगह सेल्स की कॉस्ट आएगी, यानी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आएगी। रीजन मैंने बताया क्योंकि स्टॉक हमेशा कॉस्ट पे मेजर होता है। इसके बाद नेक्स्ट डेटर्स टर्नओवर रेशियो, तो इसमें भी आपको ध्यान रखना है टोटल सेल्स नहीं आती है न्यूमरेटर में। सेल्स दो टाइप की होती है, एक तो कैश और एक क्रेडिट। मान लीजिए मैंने हंड्रेड रुपीज़ की सेल करी जिसमें से फिफ्टीन रुपीज़ तो कैश में मेरे को रिसीव हो गया पैसा, लेकिन एट्टी फाइव रुपीज़ के तो डेटर क्रिएट हो गए, अभी तक पैसा नहीं आया। तो डेटर्स टर्नओवर रेशियो में आप बताओ कौन सी सेल आनी चाहिए, ओनली क्रेडिट सेल। क्यों? क्योंकि डेटर्स तो क्रेडिट सेल पे ही तो अराइज होता है, कैश सेल पे कोई डेटर थोड़ी ना बनता है बुक्स में। कैश सेल में तो कैश आ जाता है, लेकिन क्रेडिट सेल होती है तो ही डेटर्स बुक्स में अराइज होता है। तो यानी क्रेडिट सेल होगी तो ही डेटर होगा। तो डेटर्स टर्नओवर रेशियो में आपको क्रेडिट सेल ही लेनी होती है न्यूमरेटर में, सिर्फ credit sale divide by debtors multiply by hundred. ये आपके कुछ फॉर्मूलाज बेसिक्स थे जो अपन ने देखे अभी, आगे और देखते हैं हम। इसमें देखिए आगे नेक्स्ट लिखिए assets to sales ratio, assets to sales ratio, इसका फॉर्मूला है आपका assets divided by sales multiply by hundred. देखिए असेट्स टू सेल्स रेशियो ये क्या है, ये नॉर्मल फॉर्मूला है, ये ऐसे कितने भी फॉर्मूला बनाए जा सकते हैं। असेट्स टू सेल्स, पहले असेट्स टू सेल्स यानी जो भी फॉर्मूला में टू आ रहा हो ना, तो उस फॉर्मूला में टू से पहले वाला जो वर्ड है वो तो न्यूमरेटर में जाएगा और टू के बाद वाला वर्ड डिनोमिनेटर में जाएगा। ऐसे रेशियो कुछ भी बनाए जा सकते हैं, जैसे लाइबिलिटी टू सेल्स रेशियो यानी लाइबिलिटी डिवाइडेड बाय सेल्स, या फिर आपका इसमें कुछ भी बनाया जा सकता है, मान लीजिए असेट्स टू लाइबिलिटीज रेशियो यानी असेट डिवाइडेड बाय लाइबिलिटीज। ऐसे कितने भी फॉर्मूलाज बनाए जा सकते हैं, कुछ भी दे सकते हैं, वो आपको बस क्वेश्चन में दिया जाता है ताकि आप कैलकुलेशन करो, कैलकुलेशन बढ़ाने के लिए। तो ऐसे कितने भी रेशियो बनाए जा सकते हैं। तो सर कितने भी बनाए जा सकते हैं तो आप क्यों लिखवा रहे हो, कुछ भी हो सकता है, तो वो लिखवाया क्यों है, वो एक रीजन की वजह से। असेट्स टू सेल्स रेशियो और असेट्स टर्नओवर रेशियो में आपको कंफ्यूज नहीं होना कभी भी। क्वेश्चन में मान लो आपको असेट्स टू सेल्स रेशियो दे रखा है और आप इसे कभी गलती से असेट्स टर्नओवर रेशियो समझ लिए, तो आप क्या करोगे, सेल्स डिवाइडेड बाई असेट्स, वो गलत हो जाएगा, सारी कैलकुलेशन गलत आ जाएंगी फिर आपकी, क्योंकि असेट्स टू सेल्स रेशियो का मतलब है असेट पहले डिवाइड में सेल्स, असेट टर्नओवर रेशियो का मतलब है टर्नओवर डिवाइड बाय असेट, ठीक है। ये टू वाले जो रेशियोज है वो कितने भी बनाए जा सकते हैं, टू से पहले वाला जो वर्ड है वो न्यूमरेटर में आएगा नॉर्मली और बाद वाला जो वर्ड है वो डिनोमिनेटर में आएगा, बस ये ध्यान रखना आप लोग, इसलिए मैंने ये लिखवाया। आगे लिखिए अब आगे और रेशियोज।
नेक्स्ट देखिए आप, interest coverage ratio, interest coverage ratio EBIT divided by interest. इसमें लिख लीजिए आप higher the better, higher the better. देखिए इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, हमने देखो इनकम स्टेटमेंट के सारे आइटम्स के बेसिस पे कुछ ना कुछ रेशियोज देखे, बैलेंस शीट के बेसिस पे भी हमने कुछ आइटम्स के बेसिस पे रेशियोज देखे। अब ये कुछ स्पेशल टाइप का रेशियो है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, ये समझो आप ये, ये क्या है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। इसके नाम से आपको पता चलेगा, इंटरेस्ट कवर कर लें, हम कितना इंटरेस्ट कवर कर सकते हैं, हमारे पास जो प्रॉफिट है वो कितना इंटरेस्ट कवर कर सकता है, कितना इंटरेस्ट का खर्चा हम पे कर सकते हैं हमारे प्रॉफिट से, हमारे पास जो प्रॉफिट अवेलेबल है उससे हम कितना इंटरेस्ट का खर्चा पे कर सकते हैं, वो होता है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। तो पहले आप पता करो इंटरेस्ट कौन से प्रॉफिट से पे होता है, तो आप इनकम स्टेटमेंट में आइए, इनकम स्टेटमेंट में इंटरेस्ट का खर्चा कौन से प्रॉफिट से लेस कर रहे थे, EBIT, operating profit. EBIT में से तो इंटरेस्ट का खर्चा पे होता है। तो आप देखिए कि आपका जो ईबीआईटी है वो इंटरेस्ट का कितना टाइम्स है, ईबीआईटी इंटरेस्ट का कितना टाइम्स है, एग्जांपल से समझिएगा। Interest coverage ratio EBIT divided by interest. मान लीजिए मेरा ईबीआईटी है थाउजेंड, ईबीआईटी सपोज मेरा है थाउजेंड और इंटरेस्ट जो आ रहा है मेरा वो आ रहा है मेरा सपोज फिफ्टी रुपीज़, फिफ्टी रुपीज़ का इंटरेस्ट का खर्चा है। थाउजेंड रुपीज़ का ईबीआईटी मेरे पास रखा हुआ है, फिफ्टी रुपीज़ का मेरा इंटरेस्ट का खर्चा है। तो अगर आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये आपका आएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी। इसका मतलब पता है क्या है, ट्वेंटी टाइम्स। इसका मतलब क्या है, परसेंटेज में नहीं निकालते अपन, ये नॉर्मली बस ऐसे निकालते हैं। इसका मतलब ये है कि जो मेरा प्रॉफिट है ना वो ट्वेंटी टाइम्स इंटरेस्ट कवर कर सकता है। यानी मेरा आज तो इंटरेस्ट का खर्चा फिफ्टी रुपीज़ है, अगर मेरा इंटरेस्ट का खर्चा ट्वेंटी टाइम्स भी बढ़ जाए, ट्वेंटी टाइम्स भी अगर इंटरेस्ट का खर्चा बढ़ जाए ना तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उतना सफिशिएंट प्रॉफिट मेरे पास है, ये बताता है। क्योंकि ईबीआईटी में से तो आप इंटरेस्ट पे करते हो, तो ट्वेंटी टाइम्स अगर इंटरेस्ट आप और बना लोगे अपना, और इंटरेस्ट का खर्चा कर लोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, उतना तो सफिशियंट प्रॉफिट है आपके पास। ठीक है, तो ये बताता है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, यानी ये जितना ज़्यादा होगा उतना ही अच्छा है, बस इसलिए मैंने हायर द बेटर लिखा। ये कहीं पे किसी क्वेश्चन में जब काम में आएगा तब आपको वापस लिंक मैं करवा दूंगा। ठीक है, आगे आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए, question number twenty three, interest and fixed dividend coverage ratio, interest and fixed dividend coverage ratio, इसका फॉर्मूला लिखिए आप, PAT plus interest divide by interest plus preference dividend. ये भी आपका हायर द बेटर, जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा है। देखिए अब आप interest and fixed dividend coverage ratio, ये रेशियो आपको क्या बताता है, interest and fixed dividend coverage ratio. नाम से ही पता चल रहा है इंटरेस्ट का खर्चा और फिक्स्ड डिविडेंड जो हमारा जाता है उसको कवर करने वाला प्रॉफिट कितना टाइम से है, बस वही चीज़ निकालनी है। फिक्स्ड डिविडेंड किसका होता है, प्रेफरेंस का कि इक्विटी का? प्रेफरेंस का। इक्विटी वालों को तो कंपनी की मर्जी है, देना चाहेगी तो देगी, लेकिन प्रेफरेंस वालों को जो डिविडेंड जाता है उसे हम फिक्स्ड डिविडेंड बोलते हैं कि उनको देना ही पड़ता है। तो interest and fixed dividend and preference के डिविडेंड को जो कवर कर ले, तो बताओ प्रेफरेंस का डिविडेंड किसमें से पे होता है? तो प्रेफरेंस का डिविडेंड तो पे होता है हमारा पैट में से। पैट में से ही तो पे कर रहे थे हम इनकम स्टेटमेंट में प्रेफरेंस का डिविडेंड, लेकिन सर जो इंटरेस्ट है वो तो ईबीआईटी में से पे होता है। तो हमें तो ऐसा प्रॉफिट चाहिए जिसमें से हम इंटरेस्ट और प्रेफरेंस डिविडेंड दोनों पे कर सकें, ठीक है। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए जो फॉर्मूला की जो अजम्पशन यूज में ली जाती है वो ये है कि पैट तो ले लो क्योंकि प्रेफरेंस डिविडेंड तो इसी में से पे होगा, आपको इंटरेस्ट और पे करना है ना तो प्लस इंटरेस्ट कर दो, PAT plus interest, PAT plus interest, ये जो प्रॉफिट है इसमें से आप इंटरेस्ट और फिक्स्ड डिविडेंड दोनों पे कर सकते हो ना, क्योंकि इसमें इंटरेस्ट मैंने वापस ऐड कर दिया और जो फिक्स्ड डिविडेंड प्रेफरेंस डिविडेंड है वो होता ही पैट में से पे है। तो PAT plus interest divide by interest plus preference dividend, इसको कवर करने वाला रेशियो चाहिए, ये आ जाएगा आपका। ये जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा होगा। इसके बाद नेक्स्ट लिखिए आप लोग twenty fourth capital gearing ratio, capital gearing ratio, capital gearing ratio, और इसका फॉर्मूला लिखिए आप लोग, debt plus preference share capital divide by equity share capital plus reserves and surplus. ये आपका कैपिटल गियरिंग रेशियो, और ये जितना कम होगा उतना अच्छा है, लोअर दी बेटर।
जितना कम होगा उतना अच्छा है। अब देखिए क्या है कैपिटल गियरिंग रेशियो। ये रेशियो आपको बताता है कि आपकी जो फिक्स्ड कॉस्ट बियरिंग कैपिटल है, ऐसी कैपिटल, ऐसा पैसा जो आपने रेस कर रखा है जिस पे आपकी फिक्स्ड कॉस्ट जानी ही जानी है, वो आपकी ऐसी कैपिटल जिस पे फिक्स्ड कॉस्ट कुछ नहीं है, जिस पे आपकी मर्जी हो तो पैसा दो या मत दो, जिसे हम वेरिएबल कॉस्ट कैपिटल बोल देते हैं, वेरिएबल कॉस्ट बियरिंग कैपिटल, उसका कितना टाइम्स है, उसका कितना टाइम्स है। तो आप बताओ ऐसी कौन सी कैपिटल है जिस पे फिक्स्ड कॉस्ट जाती है? सर डेट और preference, debt plus preference share capital, इन पे ही तो आपको फिक्स पेमेंट करना है। डेट वालों को इंटरेस्ट फिक्स जाना है, प्रेफरेंस वालों को डिविडेंड फिक्स जाना है। और वेरिएबल कौन सा है जिस पे आपकी मर्जी होगी तो आप पैसा दोगे, यानी इक्विटी वाले लोग, तो डिवाइड में ले लोगे इक्विटी का पैसा, तो इक्विटी का पैसा यानी equity share capital plus reserve and surplus, reserve and surplus भी इक्विटी वालों का ही पार्ट होता है, उन्हीं का हिस्सा होता है, उन्हीं का ही होता है वो, मैंने आपको पहले ही बता दिया था। तो वो हमेशा आएगा इक्विटी के साथ, ये ध्यान रखना। तो ये होगा आपका कैपिटल गियरिंग रेशियो। तो ये जितना कम होगा उतना अच्छा है, ये जितना कम होगा उतना अच्छा है। मान लो ये न्यूमरेटर में मेरा आता है 80 और डिवाइड में आता है मेरा 100, तो यानी ये आया 0.80। इसका मतलब क्या है, अगर मेरी वन रुपी की, मेरी वन रुपी की बिजनेस में वेरिएबल वाली कैपिटल लगी हुई है, यानी इक्विटी कैपिटल लगी हुई है, तो पॉइंट एट रुपी की, पॉइंट एट की मेरी लग रखी है फिक्स कॉस्ट वाली कैपिटल, जिसपे मेरी फिक्स कॉस्ट जा रही है, फिक्स कॉस्ट जा रही है, यानी टोटल कैपिटल में से, टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड में से 80% ऐसा पैसा है, 80% ऐसा है जो कि मेरा एक तरीके से आप बोल सकते हो कि जिस पे मेरी फिक्स कॉस्ट जानी ही जानी है, फिक्स कॉस्ट जानी ही जानी है। तो ये जितनी कम होगी अच्छा ना, फिक्स कॉस्ट तो जितनी कम हो अच्छा है, इसलिए लोअर द बेटर। तो ये एक आपका रेशियो था स्पेशल। अब आगे आइए आप लोग और रेशियोज लिखिए इसमें, 25 लिखिए आप point, earnings per share, earnings per share जिसे हम ईपीएस भी बोलते हैं शॉर्ट में, ईपीएस, अर्निंग्स पर शेयर। इसका फॉर्मूला होता है आपका earnings available to equity share holders divided by number of equity shares, divided by number of equity shares. और लिखिए फिर अपन एक्सप्लेन कर लेते हैं इनको, सिंपल है ये सब। 26 लिखिए फिर आप dividend per share, dividend per share जिसमें अपन शॉर्ट में बोलेंगे डीपीएस। इसका फॉर्मूला होगा dividend on equity shares divided by number of equity shares.
नेक्स्ट आप लिखिए formula, book value per share, book value per share, जिसे शॉर्ट में अपन बोलेंगे BVPS। इसका फॉर्मूला आप लिखिए, book value divided by number of equity shares. इसके बाद नेक्स्ट आप लिखिए मार्केट प्राइस पर शेयर, जिसे शॉर्ट में हम बोलते हैं MPS, जिसका फॉर्मूला होगा आपका market price of equity share. बस ये देखिए अब आप लोग सबसे पहले अब अर्निंग्स पर शेयर, यहाँ पे कुछ पर शेयर वाली चीज़ों की बात करेंगे अपन। अर्निंग्स पर शेयर यानी EPS। शेयर कौन से सर? प्रेफरेंस होता ही नहीं, हमेशा इक्विटी शेयर्स होते हैं, ठीक है, हमेशा इक्विटी होते हैं, अपन ये मानेंगे एक आध जगह कहीं आएगा तो प्रेफरेंस की बातें वहाँ हो जाएंगी, वो नॉर्मल डिविडेंड के पॉइंट के लिए आएगा, बाकी कहीं नहीं आएगा। तो पर शेयर जब भी बात करें तो इक्विटी, मैंने क्या बोला AFM में आपको हमेशा इक्विटी कैपिटल ही माननी है। अर्निंग्स पर शेयर यानी इक्विटी वालों की अर्निंग्स पर शेयर क्या है, एक शेयर पे उनको क्या अर्निंग्स हो रही है। तो इक्विटी वालों की टोटल अर्निंग्स कितनी थी, इक्विटी वालों की टोटल अर्निंग्स कितनी थी, देखो इनकम स्टेटमेंट में इक्विटी वालों की अर्निंग्स हम किसे बोल रहे थे, E A T E S H, earnings available to equity share holder. Equity वालों के लिए तो यही प्रॉफिट था ना, यही तो उन्हीं को, उन लोगों को मिलेगा, इक्विटी वाले लोगों को मिलेगा क्या, ये वाला प्रॉफिट, ये उन्हीं का प्रॉफिट है, earnings available to equity share holder. तो आपको पर शेयर चाहिए तो ये टोटल प्रॉफिट उनमें बटेगा डिवाइड बाय कितने इक्विटी शेयर्स हैं, नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स, तो आ जाएगा आपको earnings per share, earnings per share आपको मिल जाएगा, EPS जिसे शॉर्ट में आप बोलते हो। फिर डिविडेंड पर शेयर जिसे आप शॉर्ट में DPS बोलते हो, ये कैसे आएगा, एक इक्विटी शेयर को, सब इक्विटी शेयर की बात होती है तो एक इक्विटी शेयर वालों को कितना डिविडेंड मिला, तो total dividend on equity shares आप ले लोगे इनकम स्टेटमेंट में, divide by number of equity shares, आ जाएगा डिविडेंड पर शेयर। इसके बाद बुक वैल्यू पर शेयर, तो टोटल बुक वैल्यू आपने निकालना सीख लिए थे, शॉर्ट में BVPS अपन बोलते हैं। टोटल बुक वैल्यू यानी नेटवर्थ मैंने निकालना सिखाया आपको। इक्विटी वालों की टोटल वैल्यू यानी share capital plus reserves and surplus minus preliminary expenses, ये है टोटल बुक वैल्यू। इसको डिवाइड कर दोगे नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से तो आ जाएगी पर शेयर की बुक वैल्यू कितनी है।
अब ये आगे बुक वैल्यू आपने निकालना सीखा, तो मार्केट प्राइस क्या है पर शेयर की? देखो जो बुक्स में वैल्यू है वही मार्केट में नहीं होती। मार्केट मतलब शेयर मार्केट, स्टॉक एक्सचेंज आपने सुना होगा, आगे इस पर पूरा डिटेल में डिस्कशन होगा, सीए फाइनल के सिलेबस में अपने है ये चैप्टर, तो अपन उस पर डिस्कशन करेंगे, तब आगे और चीज़ें समझ में आएंगी। तो मार्केट में प्राइस अलग होती है, शेयर की मार्केट में प्राइस अलग होती है, बुक्स में कुछ अलग आ सकती है बुक वैल्यू पर शेयर, पर मार्केट में अलग प्राइस चलती है। वो क्यों चलती है, क्या चलती है, वो सब बाद में चैप्टर्स के अंदर ही अपन सीख पाएंगे, अभी तो समझो। मार्केट प्राइस पर शेयर जिसे हम शॉर्ट में एमपीएस बोलते हैं, ये क्या आएगी, इसका कोई फॉर्मूला नहीं है। मार्केट में जो भी प्राइस चल रही है वो उठा लो, market price of equity share. भाई शेयर मार्केट में मान लो एक शेयर सौ रुपये का बिक रहा है, तो बस वही है MPS, market price of equity share. Simple सी चीज़ें थी ये। आगे देखिए अब आप twenty ninth point, dividend pay out ratio, dividend pay out ratio, इसका आप फॉर्मूला लिखिए, dividend on equity shares divided by earnings available to equity shareholders multiply by 100। इसका एक और फॉर्मूला आप लिख सकते हैं, और DPS divided by EPS multiply by 100। और इसका एक और फॉर्मूला आप लिख सकते हैं, 100% minus retention ratio, 100% minus retention ratio. Next ratio आप लिखिए रिटेंशन रेशियो। नेक्स्ट आप लिखिए रिटेंशन रेशियो। रिटेंशन रेशियो में आप फॉर्मूला लिखिए retained earnings, retained earnings divided by earnings available to equity shareholders multiply by 100। और इसका एक और फॉर्मूला आपका हो सकता है 100% minus dividend pay out ratio.
अब देखिए डिविडेंड पे आउट रेशियो और रिटेंशन रेशियो ये क्या है। देखिए डिविडेंड पे आउट रेशियो यानी डिविडेंड, जब भी जो रेशियोज हैं सब हम इक्विटी शेयर्स के बात, बारे में बात करेंगे, कुछ नहीं बोला हुआ, सब इक्विटी शेयर्स की बात चल रही है। तो डिविडेंड पे आउट रेशियो यानी इक्विटी शेयर होल्डर्स को जो डिविडेंड पे किया उसका रेशियो निकालना है। डिविडेंड पे किया उसका रेशियो, तो डिविडेंड किसमें से पे होता है बस वो देख लो। डिविडेंड किसमें से पे किया जाता है इक्विटी वालों को, earning available to equity share holders. Income statement में देखिए, earning available to equity share holders में से मैं डिविडेंड पे करता हूं, तो यानी जो अर्निंग्स बची हुई थी इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए उसमें से मैंने डिविडेंड कितना पे कर दिया उनको, उस अर्निंग्स से कितना डिविडेंड पे कर दिया, वही है डिविडेंड पे आउट रेशियो। यानी आपका आ जाएगा dividend on equity share divide by earnings available to equity share holders. Simple सा फॉर्मूला बन गया आपका, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। या फिर इसे पर शेयर बेसिस भी निकाल सकते हैं। डिविडेंड ऑन इक्विटी शेयर्स को अगर divide by number of equity shares कर दे तो क्या आता है, डीपीएस। और earnings available to equity share holders को divide by number of equity shares कर दे तो क्या आता है, ईपीएस। तो पर शेयर भी निकाल सकते हो कि पर शेयर अर्निंग्स कितनी थी इक्विटी वालों के लिए, उसमें से पर शेयर डिविडेंड कितना पे कर दिया, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। आंसर सेम ही आएगा, आपकी इंफॉर्मेशन क्या अवेलेबल है उसके बेसिस पे आपको देखना है। या फिर हंड्रेड परसेंट में से आप रिटेंशन रेशियो हटा दोगे तो भी डिविडेंड पे आउट रेशियो आ जाएगा। क्यों आएगा वो अभी मैं आपको समझा दूंगा। समझ में आई बात ये? एक बार इसको अपन समझते हैं, उसके बाद एक एग्जाम्पल से बताऊंगा, पूरा अच्छे से समझ में आएगा। अब नेक्स्ट है रिटेंशन रेशियो। रिटेंशन रेशियो है यानी आपने कितना पैसा बिजनेस में रिटेन कर लिया, यानी रिटेन्ड अर्निंग्स कितनी है। रिटेन्ड अर्निंग्स बचती कहाँ से है, earning available to equity share holders में से डिविडेंड पे करने के बाद, तो यानी डिवाइड में earning available to equity share holders, इसमें से ही कुछ पैसा डिविडेंड के रूप में दे दिया जाता है और कुछ रिटेन्ड अर्निंग में बच जाता है, तो बस मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। एक और तरीका निकालने का, hundred percent minus dividend pay out ratio. Example से समझते हैं। देखो मानो आपके पास earning available to equity share holders है हंड्रेड रुपीज़ की, हंड्रेड रुपीज़ की है। इसमें से मैंने इक्विटी वालों को डिविडेंड पे कर दिया थर्टी रुपीज़ का, तो बताओ बचा हुआ पैसा क्या है, रिटेन्ड अर्निंग्स, जो बिजनेस में पैसा रह गया जिसे अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट भी बोलते हो, ये कितना रह गया, सेवेंटी रुपीज़। तो यही तो वो प्रॉफिट है जिससे ये दोनों चीज़ें आती हैं। तो इसके लिए हम निकाल लेते हैं डिविडेंड पे आउट रेशियो कि अर्निंग्स जो थी इक्विटी वालों की उसमें से डिविडेंड कितना पे कर दिया था, थर्टी रुपीज़ का आउट ऑफ हंड्रेड रुपीज़, यानी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, यानी थर्टी परसेंट जो अर्निंग्स अवेलेबल थी उसका थर्टी परसेंट डिविडेंड पे कर दिया। तो रिटेंशन रेशियो क्या होगा, रिटेंशन रेशियो बताओ, थर्टी परसेंट अर्निंग्स में, अर्निंग्स का थर्टी परसेंट मैंने डिविडेंड पे कर दिया तो सेवेंटी परसेंट बचा लिया। तो रिटेंशन रेशियो कैसे आया, hundred percent minus dividend pay out ratio. निकाल भी सकते हैं फॉर्मूला से, रिटेन्ड अर्निंग सेवेंटी किसमें से, earnings available to equity share holder यानी हंड्रेड रुपीज़ में से, यानी कितना आया सेवेंटी परसेंट। तो आप कैसे भी निकाल लो, तो हंड्रेड परसेंट में से माइनस करके भी निकाल सकते हो। ऐसे डिविडेंड पे आउट रेशियो देखो ऐसे आया, या फिर hundred percent minus retention ratio कर दो सेवेंटी परसेंट, तो भी थर्टी परसेंट आएगा। ठीक है, बिल्कुल बेसिक है, मैंने आपको समझा दिया पूरा।
इसके बाद आगे देखिए अब आप लोग नेक्स्ट लिखिए इसमें 31 डिविडेंड यील्ड, डिविडेंड यील्ड, इसका फॉर्मूला लिखिए आप DPS upon MPS multiply by 100। Dividend yield DPS upon MPS multiply by 100। ये क्या बताता है कि जो मार्केट में शेयर की प्राइस चल रही है उसके ऊपर देखा जाए तो डिविडेंड कितना है। ये तो आपने टोटल डिविडेंड बताया, अर्निंग्स में से कितना गया सब बताया। आप ये बताओ मार्केट प्राइस, अगर कोई भी बंदा शेयर खरीदेगा किसी भी कंपनी का, एक बार थोड़ा सोचना, बाकी इसका पूरा चैप्टर है, तो कोई भी बंदा शेयर खरीदेगा तो मार्केट प्राइस जो शेयर मार्केट में प्राइस है उसके ऊपर खरीदेगा शेयर, वो पे करके खरीदेगा, उसको डिविडेंड मिलेगा एक फिक्स अमाउंट का कंपनी देगी। तो, तो मार्केट प्राइस का कितना परसेंटेज है वो बताओ, उसे बोला जाता है डिविडेंड यील्ड। मान लो एक बंदे को डिविडेंड मिला 10 रुपीज़ का इक्विटी शेयर पे और मार्केट प्राइस पर शेयर है, ठीक है, 10 रुपीज़ पर शेयर यानी डीपीएस जिसे अपन बोलेंगे, और मार्केट प्राइस पर शेयर है मान लो 50 रुपीज़। सो बताओ डिविडेंड यील्ड क्या हुई? यील्ड यानी रिटर्न, यील्ड का मतलब होता है रिटर्न, रिटर्न को टेक्निकल लैंग्वेज में यील्ड बोला जाता है। अपन एएफएम में यील्ड जब वर्ड यूज में लेंगे तो वो रिटर्न की बात कर रहा है। रिटर्न किस पे? मार्केट प्राइस पे। भाई जो मैं इन्वेस्टमेंट करूंगा, इन्वेस्टमेंट तो मार्केट प्राइस पे तो करूंगा, तो 10 रुपीज़ कमाए, 50 रुपीज़ इन्वेस्टमेंट करके, यानी मेरी रिटर्न क्या है 20%, 20% है, यानी मार्केट प्राइस पे डिविडेंड कितना मिल रहा है, बस वही है डिविडेंड यील्ड। समझ में आ गया होगा आपको। नेक्स्ट देखिए, return on capital employed, return on capital employed, जिससे अपन आर ओ सी ई भी बोलते हैं, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जिसे अपन आर ओ सी ई भी बोलते हैं। और इसका फॉर्मूला होता है अपना E B I T divided by capital employed multiply by 100। Next लिखिए आप लोग return on equity, return on equity जिसे शॉर्ट में अपन आर ओ ई भी बोलते हैं, और इसका जो फॉर्मूला होता है वो है आपका earnings available to equity share holders divided by net worth यानी बुक वैल्यू multiply by 100। इसका एक और फॉर्मूला होता है EPS divided by BVPS multiply by 100। अब समझिए आप लोग, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जिसे अपन शॉर्ट में आर ओ सी ई बोलते हैं, या फिर रिटर्न ऑन इक्विटी, ये दो क्या क्या चीज़ें हैं। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यानी कैपिटल एम्प्लॉयड बिजनेस में जो टोटल पैसा लगा हुआ है उस पर हमने क्या रिटर्न कमा के दी। टोटल पैसा किनका लगता है, डेट और इक्विटी दोनों का, तो डिवाइड में अपन ले लेंगे कैपिटल एम्प्लॉयड, टोटल पैसा जो लगा उनको क्या पैसा कमा के दिया, जो टोटल पैसा लगाया लोगों ने उन टोटल लोगों को क्या पैसा कमा के दिया, उन टोटल लोगों को क्या पैसा कमा के दिया। वर्डिंग पे फोकस करना, टोटल लोगों को यानी डेट और इक्विटी दोनों लोगों को मिलाकर हमने कितना पैसा कमा के दिया। तो दोनों लोगों को मिला के बताओ कितना पैसा कमा के दिया। आप एक बार इनकम स्टेटमेंट में आइए, इनकम स्टेटमेंट में देखिए आप लोग, इक्विटी वालों को जो हम पैसा कमाते हैं वो ये वाला है, ठीक है। प्रेफरेंस वाले भी इसमें आ गए, टोटल कैपिटल में वो भी आ जाते हैं, पर वो जनरली होते नहीं है। तो ये टोटल पैसा यहाँ पे अपने कमा के दिया शेयर होल्डर्स के लिए, तो ये वाला पैसा जो है, ये वाला जो पैसा है। लेकिन जो डेट वाले हैं, डेट को अपन ने ये पैसा कमा के दिया, यहाँ से तो इंटरेस्ट पे हुआ था। तो यानी ये जो ईबीआईटी है, ईबीआईटी एक ऐसा अमाउंट है जो कमाया गया डेट और इक्विटी दोनों के लिए। इस ईबीआईटी के अंदर से ही तो डेट वालों को भी पेमेंट होगा और उसके बाद इक्विटी वालों को पेमेंट होगा। यानी ईबीआईटी एक ऐसा अमाउंट है जो दोनों लोगों के लिए कमाया गया है। अगर मान लीजिए यहाँ पे आप अज्यूम करिए, अगर कंपनी में डेट और इक्विटी दोनों ही अगर ओनर होते, दोनों ही अगर ओनर होते तो कंपनी का ये प्रॉफिट था वो ये होता और फिर बांटा जाता। जैसे अपन नेट प्रॉफिट निकाल के ओनर्स में बांट रहे थे ना बाद में, ऐसे ही अगर ये डेट वालों को भी अगर हम ओनर मान लेते तो यही तो हमारे लिए प्रॉफिट होता, इसको फिर हम बांटते, क्योंकि ईबीआईटी ऐसा प्रॉफिट है जिसमें से डेट वालों को भी पेमेंट होगा और इक्विटी को भी पेमेंट होगा। यानी टोटल कैपिटल एम्प्लॉयड लगा के इन लोगों के लिए हमने टोटल पैसा कितना कमाया, इन लोगों मतलब डेट और इक्विटी दोनों के लिए कितना पैसा कमाया, ईबीआईटी। तो इसका फॉर्मूला हुआ EBIT by capital employed multiply by 100। आपको पता चल जाएगा कि जो कैपिटल लगी है टोटल उस पर कितनी रिटर्न अपन ने कमा के दी है। इसके बाद रिटर्न ऑन इक्विटी ROE, इसका फॉर्मूला नाम से समझ जाइए, इक्विटी वालों को कितनी रिटर्न कमा के दी। इक्विटी टोटल पैसा जो लगाता है उसे अपन क्या बोलते हैं, नेटवर्थ या बुक वैल्यू। इक्विटी का ही तो पैसा होता है, नेटवर्थ या बुक वैल्यू कुछ भी बोल दीजिए, share capital plus reserve and surplus minus preliminary expense. तो इक्विटी वालों ने ये पैसा लगा रखा है, इस पर क्या रिटर्न कमा के दी। इक्विटी वालों के लिए रिटर्न क्या होती है, earning available to equity share holders, यही तो इक्विटी वालों के लिए रिटर्न होती है, यही तो उनके लिए कमाई होती है। तो डिवाइड न्यूमरेटर में अपन E A T E S H रख लेंगे, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय 100 परसेंटेज में आ जाएगा। इसको निकालने का एक और तरीका है, आप पर शेयर के बेसिस पे भी निकाल सकते हो। Earning available to equity share holders को पर शेयर कर दोगे तो क्या आ जाएगा, ईपीएस, और नेटवर्थ या बुक वैल्यू को पर शेयर कर दोगे तो क्या आ जाएगा, बीवीपीएस। तो EPS by BVPS multiply by hundred करोगे तो भी आरओई आपको मिलेगा, ठीक है, रिटर्न ऑन इक्विटी ही आपको मिलने वाला है। ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखिए अब आप next thirty fourth point, PE ratio. PE ratio, PE ratio MPS divided by EPS. इसमें आप लिखिए नोट पी रेशियो में sometimes ROE is calculated on market price, that is EPS divided by MPS, that is ROE equals to EPS divided by MPS. Hence PE ratio is equals to 1 divided by ROE. देखिए अब आप लोग पी रेशियो ये आप जानते हैं बहुत पहले से, पी रेशियो क्या होता है, MPS divided by EPS formula. ये बताता क्या है, मान लीजिए मेरे शेयर की, मेरे कंपनी का जो शेयर है उसकी मार्केट में जो प्राइस चल रही है ना वो चल रही है हंड्रेड, और इसकी अर्निंग पर शेयर है वो है ट्वेंटी। तो पी रेशियो पता है क्या आ गया, पी रेशियो आ गया फाइव। ये टाइम्स में आता है, ये परसेंटेज में नहीं आता है। तो ये बताता है कि अर्निंग्स का फाइव टाइम्स मेरी मार्केट प्राइस पर शेयर है। इस कंपनी में पर शेयर आपको जो अर्निंग्स होगी उसका five times market price per share है। इसका मतलब अगर आपको इस कंपनी में एक रुपया कमाना है ना, एक रुपये की अर्निंग चाहिए तो पाँच रुपये आपको मार्केट प्राइस में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। यानी वन रुपये की अर्निंग के लिए आपको फाइव रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। इस कंपनी के शेयर में अगर आपको अर्निंग चाहिए तो वन रुपये की अर्निंग करनी है तो फाइव रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। ये बता रहा है ये वाला पी रेशियो, ठीक है। तो ये बताता है कि आपको एक रुपए की अर्निंग के लिए कितनी मार्केट प्राइस पे करनी पड़ेगी वो बताता है पी रेशियो। तो कई बार देखिए, अब इसमें मैंने एक नोट लिखा है, कई बार क्या होता है जो आर ओ ई है, जो भी अब मैंने आपको पढ़ाया वो मार्केट प्राइस के बेस पे निकाला जाता है। मैंने आर ओ ई बोला कि आप E P S by B V P S यानी बुक वैल्यू यानी नेटवर्थ पे अपन निकालते हैं कि जो इक्विटी वालों ने पैसा लगाया उस पर क्या अर्निंग्स कमा के दी। कई बार हम आर ओ ई कैलकुलेट कर लेते हैं मार्केट प्राइस पे प्रैक्टिकल लाइफ में, ठीक है। हम देखते हैं कि मार्केट प्राइस में इक्विटी की क्या वैल्यू है, मार्केट वैल्यू के अकॉर्डिंग इक्विटी पे अपने क्या अर्निंग्स कमा के दी, यानी ईपीएस डिवाइडेड बाई एमपीएस हो जाएगा बीवीपीएस की जगह। तो यानी अगर इस फॉर्मूला को थोड़ा ध्यान से नोटिस करोगे तो क्या हो रहा है, आरओई का जो फॉर्मूला है वो आपको पी रेशियो का फॉर्मूला नजर आ रहा है, बस उल्टा फॉर्मूला है। देखना पी रेशियो का फॉर्मूला क्या है हमारा, एमपीएस डिवाइडेड बाई ईपीएस, और कई बार आरओई मार्केट प्राइस पे निकाला जाता है यानी ईपीएस डिवाइडेड बाई एमपीएस। तो आरओई का जो फॉर्मूला है ना वो बिल्कुल सेम पी रेशियो वाला है, बस उल्टा है, फॉर्मूला उल्टा है। तो अब अगर आपको पी रेशियो निकालना पड़े किसी क्वेश्चन में और एमपीएस ईपीएस नहीं दे रखा तो आप पता क्या कर सकते हो, आरओई का फॉर्मूला को उल्टा कर दो, आरओई के फॉर्मूला को उल्टा कर दो, यानी वन बाई आरओई। आरओई को उल्टा करना यानी आरओई डिनोमिनेटर में ले जाना, यानी वन डिवाइडेड बाई आरओई, ठीक है, वन डिवाइडेड बाई आरओई ये कर दो, यानी आप ROE one divided by ROE कर दोगे तो भी पी रेशियो मिल जाएगा। कभी किसी क्वेश्चन में जरूरत पड़ेगी किसी चैप्टर में, मैं आपको दिखाऊंगा भी कि हाँ ऐसे एप्लीकेबिलिटी हो रही है इसकी, ठीक है। तो वो मैंने लिखा है, ये आप लिख लीजिए। अब रेशियो में लास्ट आप लिखिए thirty five market capitalisation, market capitalisation इसका मतलब होता है total market value of equity shareholders, total market value of equity shareholders. ये कैलकुलेट कैसे कर सकते हो आप, इसको कैलकुलेट करने का तरीका है MPS multiply by number of equity shares, MPS multiply by number of equity shares, या फिर एक और तरीका है, और आप कर दो P ratio multiply by earnings available to equity shareholders, P ratio multiply by earnings available to equity shareholders. देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन, मार्केट कैपिटलाइजेशन का मतलब क्या है, इक्विटी शेयर होल्डर्स की टोटल मार्केट वैल्यू कितनी है, इक्विटी वाले शेयर होल्डर्स की टोटल मार्केट वैल्यू कितनी है, उसे हम बोलते हैं मार्केट कैपिटलाइजेशन, यानी मार्केट कैप कितना है इस कंपनी का। कई बार कभी आपने सुना हो प्रैक्टिकल लाइफ में, इक्विटी शेयर होल्डर्स की टोटल मार्केट वैल्यू यानी number of equity shares multiply by एक इक्विटी शेयर की मार्केट प्राइस पर शेयर क्या है, आ जाएगी टोटल मार्केट वैल्यू। सिंपल है। इसको निकालने का एक और तरीका है, पी रेशियो को मल्टीप्लाई कर दो आप earnings available to equity share holder से। तो सर कैसे आएगी मार्केट वैल्यू इस फॉर्मूला से, क्यों आई वो फॉर्मूला भी मैं आपको बताता हूँ इस फॉर्मूला से कैसे आई। पहले वाला तो नॉर्मल फॉर्मूला है, दूसरे वाले फॉर्मूला से कैसे आई। देखो पी रेशियो का फॉर्मूला आप जानते हैं क्या होता है, MPS divided by EPS, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है, ये फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूला में देखो, मैं अगर न्यूमरेटर में भी number of equity shares multiply कर दूं और डिनोमिनेटर में भी number of equity shares multiply कर दूं, ये मैथ का रूल है। देखो ये जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ ना, फॉर्मूला वो बना कैसे, जिसे मार्केट वैल्यू आ रही है पी रेशियो वाले से, वो मैं आपको बता रहा हूँ। मैथ में क्या होता है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में सेम चीज़ से मल्टीप्लाई करोगे ना, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप चाहो तो काट सकते हो दोनों को, ठीक है। मैथ का बेसिक है, मैं डिराइव करके बता रहा हूँ आपको, इस पर नहीं जाना है डिटेल में। तो पी रेशियो का फॉर्मूला क्या हो गया, पी रेशियो का एक और फॉर्मूला हो गया, वो तो पर शेयर के बेसिस पे था, टोटल के बेसिस पे। MPS into number of equity shares यानी मार्केट कैपिटलाइजेशन, इसे तो बोलते हैं market capitalisation, divide by EPS into number of equity shares, याद करो earning available to equity share holders. अरे भाई earning available to equity share holders को आपने नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स से डिवाइड किया था तब ईपीएस आया था, और ईपीएस को नंबर ऑफ इक्विटी शेयर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वापस क्या आ जाएगी, earning available to equity share holders. बस अब आपको चाहिए मार्केट कैप, तो मार्केट कैप कैसे आ सकती है, ई A T S H को सामने ट्रांसफर करो, डिवाइड में है तो सामने मल्टीप्लाई में चला जाएगा, तो मार्केट कैप आ गई आपकी, market cap is equal to P ratio multiply में चला गया earning available to equity share holders. समझ में आया इस रेशियो से कैसे आ रहा है, बस वही मैंने यहाँ पे लिखवाया है। इसी के साथ आपके सारे जो रेशियो एनालिसिस वाला पार्ट था वो कंप्लीट हो चुका है। रेशियो जो आपके काम में आने वाले हैं वो सारे रेशियो मैंने यहाँ पे लिखवा दिए हैं, जो भी आपके सारे काम में आने वाले रेशियोज हैं, ठीक है। यहाँ ऐसा नहीं कि जो पूरे डिटेल में मैंने पूरा रेशियो एनालिसिस चैप्टर पढ़ाया नहीं, वो आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है। एएफएम में जिस जिस चैप्टर में जो काम में आएंगे वो मैंने यहाँ पे आपको बताया, और कैसे काम में आएंगे कोई भी बैलेंसिंग फिगर वगैरह कैलकुलेट करने के लिए जिसकी आपको रिक्वायरमेंट होगी। इनका कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन नहीं होगा कि रेशियो दे दिया, रेशियो कैलकुलेट करो फिर एनालाइज करो रेशियो का मीनिंग, वो सब क्वेश्चन नहीं होगा। तो इन रेशियोज को याद करना है, इनका मीनिंग इंटरप्रिटेशन सब मैंने आपको समझाया कि क्या होता है, तो इनको आपको याद ही रखना पड़ेगा। हर क्वेश्चन में काम में नहीं आएंगे, पर कहीं कहीं आपको काम में आने वाले हैं बेसिक्स में। तो अपन ने रेशियो देखा, उसके लिए पूरा इनकम स्टेटमेंट मैंने आपको बताया सबसे पहले, और उसमें फिर बैलेंस शीट, और उसके बाद सारे रेशियोज मैंने आपको लिखवा दिए, समझा दिए जो जो आपके आने वाले हैं। अब देखिए इसमें आगे चलते हैं अपन। बेसिक्स में पहला पार्ट रेशियो एनालिसिस था, वो मैंने आपको कंप्लीट करा दिया। रेशियो एनालिसिस वाला पार्ट अपन ने कंप्लीट कर लिया है बेसिक्स में। अब बेसिक्स में सेकंड अपने को देखना है नेक्स्ट देखिए आप बेसिक्स पे इंटरप्रिटेशन ऑफ डिविडेंड। मैंने बेसिक्स में आपको बोला सबसे पहले तो मैं रेशियो एनालिसिस आपको करवाऊंगा, जो मैंने करवा दिया, कुछ नहीं था उसके अंदर, नॉर्मल चीज़ें थी आपकी सारी। इसके बाद आ जाइए इंटरप्रिटेशन ऑफ डिविडेंड। ये बेसिक वाली चीज़ें, कोई ऐसा नहीं है कि आपको इस पर ज़्यादा फोकस करना है, बस पता होनी चाहिए, क्वेश्चंस में काम में आएंगी, तो बस पता रखना। अपन अभी बेसिक्स के ही लेक्चर ले रहे हैं, एएफएम में अपने दो लेक्चर इसमें लगेंगे पूरे बेसिक्स में, फिर अपन मेन अपना जो चैप्टर है, सिलेबस है, वो स्टार्ट कर पाएंगे। अब देखिए इंटरप्रिटेशन ऑफ डिविडेंड में आप लिखिए, फिर इसको मैं बताता हूँ क्या मैं इसमें आपको सिखा रहा हूँ। इंटरप्रिटेशन ऑफ डिविडेंड में आप लिखिए सबसे पहले डिविडेंड, इसका मतलब ये है on face value, then second dividend yield, इसका मतलब ये है ऑन मार्केट प्राइस, और इसके बाद मैं लिखता हूँ डिविडेंड पे आउट, इसका मतलब है ऑन अर्निंग्स। बस इतना ही है ये बेसिक में इंटरप्रिटेशन ऑफ डिविडेंड के अंदर। देखिए डिविडेंड को इंटरप्रेट कैसे करना है, कभी-कभी क्वेश्चंस में आएगा जहाँ पे स्टूडेंट्स जो नहीं समझ पाते हैं वो गलत करते हैं। मैंने पूरा पढ़ा दिया है, जो भी रेशियो एनालिसिस पढ़ाया ना उसके बेसिस पे ही होगा। देखिए कई बार क्वेश्चन में बोलेगा डिविडेंड इज टेन परसेंट, डिविडेंड बोल दिया टेन परसेंट, अब ये बताया नहीं किसका टेन परसेंट, सर शेयर की फेस वैल्यू का कि शेयर की मार्केट प्राइस का या अर्निंग्स का, किसी का भी हो सकता है ना, किसका टेन परसेंट है डिविडेंड, किसका टेन परसेंट है। सपोज शेयर जो है जो हमारे पास शेयर अवेलेबल है, ठीक है, जो शेयर अवेलेबल है इसकी आपको फेस वैल्यू बता रखी है। सपोज फेस वैल्यू है मेरे शेयर की हंड्रेड रुपीज़, मार्केट प्राइस है मेरे शेयर की वन फिफ्टी रुपीज़। ये आपको इन्फॉर्मेशन दे रखी है। आपको बोला कि डिविडेंड इज टेन परसेंट, कुछ नहीं बोला ना किसका है, तो हमेशा अज्यूम करना ये फेस वैल्यू का है। नॉर्मल यही होता है, नॉर्मली कुछ नहीं बोला जाता तो डिविडेंड फेस वैल्यू पे ही पे किया जाता है। फेस वैल्यू शेयर की हंड्रेड रुपीज़ है ना, तो हंड्रेड का टेन परसेंट यानी दस रुपये का डिविडेंड। बस ये आपको समझ में आना चाहिए। क्वेश्चन में आपको दे दिया डिविडेंड इज टेन परसेंट, आपको पता नहीं था किसका होता है, आपने मार्केट प्राइस के बेसिस पे निकाल लिया वन फिफ्टी का टेन परसेंट यानी फिफ्टीन रुपीज़, पूरा सॉल्यूशन ही गलत हो जाएगा। आगे आपको बोला मान लो क्वेश्चन में डिविडेंड यील्ड इज टेन परसेंट, आपको ऐसा बोलते हैं डिविडेंड यील्ड टेन परसेंट है, इसका मतलब डिविडेंड यील्ड का मतलब क्या होता है, मैंने भी बताया था, dividend per share divided by market price per share, यानी मार्केट प्राइस पे कितना डिविडेंड है वो परसेंटेज को हम बोलते हैं डिविडेंड यील्ड। यानी अब की बार मार्केट प्राइस पर शेयर उठाना, मार्केट प्राइस पर शेयर है वन फिफ्टी, इसका टेन परसेंट यानी फिफ्टीन रुपीज़। यानी अगर डिविडेंड यील्ड दे देना तो फेस वैल्यू से मल्टीप्लाई मत कर देना, ये मार्केट प्राइस पे डिविडेंड का परसेंटेज दिया हुआ है। आप देखना डिविडेंड यील्ड का फॉर्मूला क्या था हमारा, डिविडेंड यील्ड का फॉर्मूला था DPS divided by MPS multiply by hundred. इसी फॉर्मूला से निकाल के दिखाता हूँ, ये पंद्रह रुपये का देखना। डिविडेंड यील्ड कितनी बता रखी है, टेन परसेंट, डीपीएस कितना है ये तो हमें निकालना है, मार्केट प्राइस पर शेयर कितनी है वन फिफ्टी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। अब इसे अपन सॉल्व करेंगे। देखो डीपीएस मुझे चाहिए तो सामने वाली साइड में वन फिफ्टी और हंड्रेड को ट्रांसफर करना है, तो मैं इसके बेसिक में अभी सिखाऊंगा, अभी तो बस यहाँ पे देख लो। सामने वाली साइड में दस रुपये पहले से है, ये वन फिफ्टी यहाँ क्या था डिवाइड में, तो सामने मल्टीप्लाई में चला जाएगा, और ये हंड्रेड क्या था मल्टीप्लाई में, तो सामने डिवाइड में चला जाएगा। इसे अगर आप सॉल्व करेंगे ना पंद्रह रुपये ही आएगा, ठीक है। तो डिविडेंड यील्ड का फॉर्मूला ही पहले ही बता दिया था, तो अब आपको समझ में आना चाहिए। ऐसे ही मान लो आपको दे दे dividend pay out is ten percent, आपको बोले कि डिविडेंड पे आउट टेन परसेंट है, तो सर ना ये फेस वैल्यू का टेन परसेंट है, ना ही ये मार्केट प्राइस का टेन परसेंट है, ये किसका है, ईपीएस का टेन परसेंट या earnings available to equity share holders का। पे आउट रेशियो याद करो, पे आउट रेशियो का dividend pay out, dividend pay out का फॉर्मूला क्या था, DPS divided by EPS multiply by hundred per share के बेसिस पे, और टोटल बेसिस पे मैंने क्या रेशियो लिखवाया था, ये dividend on equity share divide by earnings available to equity share holders, एक ही बात है। तो पर शेयर के बेसिस पे यानी ईपीएस पे निकलेगा, तो यानी ये ईपीएस पे निकलेगा, ईपीएस का टेन परसेंट, यानी जो अर्निंग्स अवेलेबल थी शेयर होल्डर्स के लिए उसका टेन परसेंट है। मान लो ईपीएस मेरा था फिफ्टी रुपीज़ सपोज, तो फिफ्टी का टेन परसेंट यानी फाइव रुपीज़ का है मेरा डिविडेंड, फाइव रुपीज़ का डिविडेंड पे किया गया है इक्विटी शेयर होल्डर्स को, बस। यानी डिविडेंड का इंटरप्रिटेशन कैसे निकालना है, डिविडेंड बोला गया है तो यानी वो फेस वैल्यू पर है, डिविडेंड यील्ड बोला गया है यानी वो मार्केट प्राइस पे निकालना है, और डिविडेंड पे आउट बोला गया है यानी वो अर्निंग्स पे कैलकुलेट करना है। ऑलरेडी रेशियो में कवर हो चुका है, बट यहाँ पे मैंने एक क्रक्स समरी दे दी डिविडेंड के इंटरप्रिटेशन की, जो आपको ध्यान रखनी है। ये टॉपिक आपका हो गया है बेसिक्स में। एक और बेसिक्स में एक पॉइंट और देख लीजिए बस, फिर आज के लेक्चर को अपन वाइंड अप करेंगे, बाकी बेसिक्स नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। ये है आपका interpretation of interest rate, interpretation of interest rate. देखिए बेसिक्स जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, कुछ चीज़ें आपको थोड़ी अजीब सी लग सकती है, क्योंकि ये क्या बेसिक सब जगह काम में आने वाली चीज़ें है जो कोई चैप्टर नहीं है। बाकी जब अपन चैप्टर स्टार्ट करेंगे सब पूरा कंसेप्चुअली लिंक करते हुए चीज़ों को पढ़ते जाएंगे पूरा डिटेल में, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो बेसिक्स में थोड़ा अटपटा आपको लग सकता है, समझने में एक बार लग सकता है कि क्या ही अपन पढ़ रहे हैं, बाद में आपको आदत हो जाएगी, सब समझ में आ जाएगा। तो बेसिक्स में अभी ज़्यादा अपने को दिमाग लगाने की ज़रूरत है भी नहीं। जब अपन रेस्पेक्टिव चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो आपको सब एकदम अच्छे से सारी चीज़ें लिंक होने लगेंगे। अब देखिए इंटरप्रिटेशन ऑफ इंटरेस्ट रेट, इसमें लिखिए एक बार आप लोग, हंड्रेड बेसिस पॉइंट्स, जिन्हें हम बीपी के नाम से भी डिनोट करते हैं, इज इक्वल्स टू वन परसेंट। देखिए सबसे पहला पॉइंट, इंटरेस्ट रेट से रिलेटेड कुछ इंटरप्रिटेशन की बातें करूंगा। इंटरेस्ट रेट को आपको कैसे इंटरप्रेट करना है। देखिए आपको मान लो कभी किसी क्वेश्चन में इंटरेस्ट रेट दे रखी है, आपको इंटरेस्ट रेट दे दे, मान लो इंटरेस्ट रेट बोल दे टेन परसेंट, कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मल टेन परसेंट समझ गए आप बहुत आराम से, टेन परसेंट बस बात खत्म। लेकिन कई बार आपको बोलेगा इंटरेस्ट रेट इज, सपोज बोला इन्होंने नाइन हंड्रेड बी पी। अरे सर ये क्या है, ये क्या दे दिया nine hundred B P, B P high कर रहे हो आप तो ऐसे वर्डिंग यूज में लेके। तो ये एक तरीका है इंटरेस्ट रेट को प्रेजेंट करने का मार्केट में, इसे बोला जाता है बेसिस पॉइंट्स के टर्म्स में। तो यानी इसका मतलब क्या है, हंड्रेड बेसिस पॉइंट्स को वन परसेंट माना जाता है। हंड्रेड बेसिस पॉइंट्स को हम बोलते हैं वन परसेंट, यानी नाइन हंड्रेड बी पी यानी नाइन परसेंट। यानी आपको इंटरेस्ट रेट पता है कितनी बता रखी है, नाइन परसेंट। आप ऐसा निकाल सकते हो, सिंपल है बस, अब कोई दिक्कत नहीं। आपको बोले interest rate is nine fifty B P, nine five zero B P, यानी नाइन पॉइंट फाइव परसेंट। क्लियर। तो ये एक इंटर, इंटरेस्ट रेट को इंटरप्रेट करने का तरीका है जो मैंने आपको बताया। इसके बाद इसमें सेकंड पॉइंट लिखिए, Interest rate given in question, interest rate given in question will always be assumed as per annum. Interest rate given in question will always be assumed as per annum unless specifically mentioned. Unless specifically mentioned. Example देखिए इसके। इंटरेस्ट एग्जाम्पल में सबसे पहले इंटरेस्ट रेट इज टेन परसेंट ऐसा है, इसका मतलब ये पर एनम ही है। इसके बाद second, interest rate for six months borrowings is ten percent, इसका मतलब भी ये पर एनम ही है। Next example, six months LIBOR is ten percent, इसका मतलब भी ये पर एनम ही है। Then last, interest rate is one percent per month, तो इसका मतलब ये पर मंथ है, पर मंथ यानी ये पर मंथ है।
ये आप नोट कर लीजिए। देखिए अब आप लोग इंटरेस्ट रेट का एक इंटरप्रिटेशन मैंने बताया, दूसरा आपको इंटरप्रिटेशन हमेशा ध्यान रखना है, ये तो हर जगह ही काम में आएगा जहाँ पे भी इंटरेस्ट रेट होगी, और पूरे सब्जेक्ट में इंटरेस्ट रेट तो होने वाली है। देखो आपके सब्जेक्ट का नाम ही फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, ठीक है, तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट में बिना इंटरेस्ट रेट के कुछ नहीं होता, तो इंटरेस्ट रेट तो पूरे सब्जेक्ट में आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलेगी। तो आपको जब भी क्वेश्चन में इंटरेस्ट रेट देखने को मिले, हमेशा आपकी अजम्पशन होनी चाहिए कि पर एनम की इंटरेस्ट रेट है, पी एच जिसे शॉर्ट में अपन लिखेंगे पर एनम, यानी पूरे साल भर की, पूरे साल भर के लिए इंटरेस्ट रेट बता रही है ट्वेल्व मंथ्स की, पूरे ट्वेल्व मंथ्स की पर एनम की इंटरेस्ट रेट है ये, अनलेस स्पेसिफिकली मेंशन, जब तक कि स्पेसिफिकली ना बोल दे कि ये वन मंथ की है, पर मंथ की है, या फिर क्वार्टरली की है, थ्री मंथ्स की है, ऐसा स्पेसिफिकली ना बोल दे, ठीक है। हमेशा आप पर एनम ही मानोगे, मार्केट में यही प्रैक्टिस चलती है। इसको एग्जाम्पल से क्लियर कर पाऊंगा तो एग्जाम्पल देखिए। पहला एग्जाम्पल आपको बोला गया इंटरेस्ट रेट is ten percent, कुछ नहीं बोला आपको, पर एनम लिख देता तो क्लियर हो जाता, पर एनम है कुछ नहीं बोला तो आप अज्यूम करोगे ये पर एनम है पूरे साल भर की इंटरेस्ट रेट। जबरदस्ती ऐसा अज्यूम मत कर लेना, सर मैं तो क्वेश्चन अज्यूम करके सॉल्व करके आ गया कि ये थ्री मंथ्स की इंटरेस्ट रेट है, तो फिर जो इंस्टीट्यूट है वो भी अपनी मर्जी से फिर जीरो मार्क्स देगा, ठीक है। जैसे आपने अपनी मर्जी से अजम्पशन ली ना, वो भी अपनी मर्जी से उसे जीरो कर देगा, ठीक है। तो बिना बात की अजम्पशन नहीं लेनी, क्योंकि प्रैक्टिकल लाइफ में भी ऐसा होता है, जो कि मैं आपको एग्जाम्पल से बताऊंगा। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, क्वेश्चन में लिखा हुआ है interest rate for six months borrowing is ten percent. Sir six month borrowing की इंटरेस्ट रेट टेन परसेंट, यहाँ तो साफ साफ बोल दिया ये सिक्स मंथ्स के लिए है, छह महीनों की इंटरेस्ट रेट है, तो सर टेन परसेंट तो सिक्स मंथ्स की है, ट्वेल्व मंथ्स की तो ट्वेंटी परसेंट होनी चाहिए। नहीं, ये टेन परसेंट पर एनम ही है। सर क्या बात कर रहे हो, आपने तो बोला पर एनम मान रहा है, जब तक स्पेसिफिकली ना बोले, या तो स्पेशली बोल दिया सिक्स मंथ बोरोइंग के लिए टेन परसेंट है, तो ऐसा नहीं है। स्पेसिफिकली का क्या मतलब है वो भी अभी समझ में आएगा जी, क्यों पर एनम है अब वो समझना। इसका मतलब है अगर मैं मार्केट से सिक्स मंथ्स का लोन लेने जाऊं, छह महीने का लोन लेने जाऊं, तो सामने वाला मेरे को टेन परसेंट की रेट कोट करके दे रहा है। रेट तो पर एनम ही है, लेकिन ये सिक्स मंथ्स के लोन पे एप्लीकेबल है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अब मैं प्रैक्टिकल लाइफ से समझाता हूँ, आप बैंक के पास जाते हो और बैंक को बोलते हो कि आपको एक साल का लोन चाहिए, वन ईयर का लोन चाहिए। उसने बोला ठीक है हम आपको एट परसेंट के इंटरेस्ट रेट पे दे देंगे, यानी एट परसेंट क्या पर एनम है, बिल्कुल नॉर्मल, कोई दिक्कत नहीं। आपने बोला बैंक को मुझे सिक्स मंथ्स के लिए ही लोन चाहिए, तो बताओ कितनी इंटरेस्ट रेट चार्ज करोगे। बैंक ने बोला आपकी बार आपसे हम टेन परसेंट इंटरेस्ट रेट चार्ज करेंगे। क्या बोला? टेन परसेंट। अब टेन परसेंट का ये मतलब नहीं कि वो छह महीनों के लिए चार्ज करेगा, उसने पूरे साल भर की इंटरेस्ट रेट बताई है पर एनम की, छह महीनों के लिए यानी फाइव परसेंट हो गई। समझ में आई? यानी आप जितने टाइम की बोरोइंग करते हो ना उसके लिए इंटरेस्ट रेट बताई जाती है, पर इंटरेस्ट रेट होती तो पर एनम ही है प्रैक्टिकल लाइफ में भी। बैंक वाला ऐसे नहीं बोलेगा सिक्स मंथ्स के लिए इतना इंटरेस्ट रेट बनती है, वो पर एनम के अकॉर्डिंग बनाएगा, वो आप कैलकुलेट कर लो कितनी बनती है। आप बोलो कि मुझे तो एक महीने का लोन चाहिए, वन मंथ का लोन चाहिए, वन मंथ बोरिंग करनी है मुझे। बैंक वाले को बोला एक महीने का लोन चाहिए, बताओ क्या इंटरेस्ट रेट, वो बोला ट्वेल्व परसेंट, कुछ नहीं बोला पर एनम। आप बोलोगे यार वन मंथ का ट्वेल्व परसेंट, नहीं ये पर एनम है, ये पर एनम है, ठीक है। उसने पर एनम के बेसिस पे ही मार्केट में प्रैक्टिस है, ये मार्केट की जनरल प्रैक्टिस है, आप खुद के ऊपर सोचना। इंटरेस्ट रेट आप जनरली पर एनम ही बताते हो। तो यहाँ पे लिखा हुआ है सिक्स मंथ का लोन लूंगा तो उसके ऊपर एप्लीकेबल रेट टेन परसेंट है, लेकिन टेन परसेंट तो पर एनम ही है।
सिक्स मंथ्स के लिए फिर आप फाइव परसेंट मान लो, कैलकुलेशन जैसे भी करोगे वो सब अपन करेंगे, बात की बात है, वो चैप्टर्स में जाएंगे जबकि बात है। अभी आपको बता रहा हूँ आपकी रेट जो है वो पर एनम ही है। इसके बाद ऐसा लिखा हुआ है, मान लो six months LIBOR is ten percent, तो ये भी पर एनम है। अब सर ये लाइबोर क्या होता है, ये देखो जब चैप्टर्स में जाएंगे तब मैं आपको ज़्यादा डिटेल में बता पाऊंगा, अभी थोड़ा सा बता देता हूँ इस लाइबोर के बारे में, ठीक है। अभी थोड़ा सा बता रहा हूँ, डिटेल में बाद में बात करेंगे, अभी समझा भी नहीं पाऊंगा मैं डिटेल में। लाइबोर की फुल फॉर्म होती है लंदन इंटरबैंक ऑफर्ड रेट। एक तरीके से इंटरेस्ट रेट, एक टाइप की इंटरेस्ट रेट ही होती है जिसे हम लाइबोर बोलते हैं। ये कुछ बैंक हैं, कुछ बैंक हैं जिन्होंने अपना ग्रुप बनाया हुआ है और वो ग्रुप एक टाइम टू टाइम एक इंटरेस्ट रेट रिलीज करता रहता है अलग अलग टाइप की बोरोइंग्स के लिए, उसे हम बोलते हैं लाइबोर इंटरेस्ट रेट, ठीक है। तो इंटरेस्ट रेट ही है बस, इस लाइबोर का मतलब इंटरेस्ट रेट ही है, अभी के लिए इतना समझो। तो six months interest rate is ten percent, इसका मतलब ये सिक्स मंथ्स की नहीं, सिक्स मंथ्स की बोरोइंग के लिए लाइबोर है, ठीक है। तो ये रेट पर एनम ही है, ये रेट पर एनम ही है। तो सर हर केस में आप पर एनम ही बोल रहे हो, तो अनलेस स्पेसिफिकली मेंशन्ड वाला केस क्या होगा, लास्ट केस देखो, interest rate is one percent per month, directly बोल दिया इंटरेस्ट रेट वन परसेंट है पर मंथ की, पर मंथ एक महीने की, पर का मतलब एक महीने की, पर per month, per month interest rate one percent, यानी अब की बार जो इंटरेस्ट रेट है वो पर मंथ, पीएम शॉर्ट में मैंने बोला पीएम, पर मंथ की रेट है, ठीक है। तो स्पेसिफिकली ऐसे देगा, तो ऐसे ही बोलेगा, मान लो interest rate is three percent per quarter, तो यानी पर क्वार्टर, क्वार्टर का मतलब होता है थ्री मंथ, तो यानी थ्री मंथ्स की इंटरेस्ट रेट है वो। तो इस तरीके से लिखेगा। अगर इंटरेस्ट रेट स्पेसिफिकली मेंशन करनी होगी तो इस तरीके से करेगा, बाकी ऐसा केस आएगा ही नहीं। जो जनरली कभी आएगा स्पेशल वाला केस वो पर मंथ वाला आएगा, कभी एक आध जगह आएगा, बाकी जनरली इस तरीके से आपको मिलेगा। तो समझ जाना इंटरेस्ट रेट पर एनम आपको दे रखी है, इंटरेस्ट रेट पर एनम। हमेशा आप अज्यूम करोगे जो इंटरेस्ट रेट गिवन है वो पर एनम है, जब तक स्पेशली ना बोल दे। स्पेशल वाला केस जो लास्ट बताया, लिख दिया interest rate is one percent per month, साफ साफ लिख दिया पर मंथ की रेट, बस बात खत्म। हमेशा आपको पर एनम अज्यूम करना है। सर ये अजम्पशन ऐसे अपने मन से क्यों लेता है, मन से नहीं लेता इंस्टीट्यूट। मैंने बोला प्रैक्टिकल लाइफ में भी ऐसा होता है, सब प्रैक्टिकल लाइफ की चीज़ होती है। कुछ चीज़ें ऐसी हम समझते हैं कि यार इंस्टीट्यूट गलत कर रहा है या अपने मन से कर रहा है, अपने मन से नहीं करता। कुछ कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो अजम्पशंस प्रैक्टिकल लाइफ की ही अजम्पशंस होती हैं, जो फॉलो करनी पड़ती हैं, ठीक है। तो बहुत सारे लोग उनको ऐसे रटते हैं, सोचते हैं कि पता नहीं क्या कर रखा है, ये क्यों कर रखा है, ऐसा नहीं है। वो वैलिड अजम्पशन होती हैं, कुछ बिल्कुल वैलिड अजम्पशन होती हैं। और पूरे सिलेबस में आप देखोगे ना ज़्यादातर जगह वैलिड अजम्पशन ही आपको मिलेंगी, एक आध जगह को छोड़ के जब अपन रेस्पेक्टिव चैप्टर्स पढ़ेंगे तब देखेंगे वो चीज़। तो आज मैंने आपको बेसिक्स में तीन टॉपिक पढ़ाए हैं, तो एक बार जो आज अपन ने देखा है वो मैं आपको रिवाइज करवाता हूँ। देखिए आज अपन ने अपना एडवांस फाइनेंशियल मैनेजमेंट तो सब्जेक्ट स्टार्ट किया। सबसे पहले अपन ने बेसिक्स की बात करना स्टार्ट करी है, कोई चैप्टर स्टार्ट नहीं किया, बेसिक्स की बात कर रहे हैं अपन, जिसमें भी अपने को एक लेक्चर और लगने वाला है। तो इस बेसिक्स में जो आपने इंटर में एफएम में पढ़ा होगा, जो बेसिक्स आपके फाइनल में इस सब्जेक्ट में काम में आएगा वो अपन देख रहे हैं, और कुछ बेसिक मैथमेटिक्स के देखेंगे। तो टोटल पांच बेसिक्स में अपने को टॉपिक्स पढ़ने हैं। सबसे पहला टॉपिक रेशियो एनालिसिस, जिसमें अपन ने इनकम स्टेटमेंट समझा एएफएम के पर्पज से क्या होगा, तो वो मैंने आपको बताया सेल्स में से सीओजीएस हटा दो तो ग्रॉस प्रॉफिट आता है, उसमें से ऑपरेटिंग खर्चे हटा दो तो ईबीआईटी आता है, उसमें से इंटरेस्ट हटा दो तो आपके पास प्रॉफिट बिफोर टैक्स आता है, इसमें से टैक्स हटा दो तो नेट प्रॉफिट आता है, इसमें से प्रेफरेंस शेयर का डिविडेंड हटा दो तो earning available to equity share holders आती है, उसमें से डिविडेंड ऑन इक्विटी शेयर हटा दो तो आपके पास रिटेन अर्निंग या अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट आ जाता है। बैलेंस शीट एएफएम के पर्पज से क्या होगी, जिसमें आपके शेयर कैपिटल आएगी, रिजर्व एंड सरप्लस, डेट आएगी और करंट लाइबिलिटी। तो असेट साइड में फिक्स असेट, करंट असेट और प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस। तो टोटल असेट क्या होगी, fix asset plus current asset, preliminary expense आपके असेट नहीं होती है। टोटल लाइबिलिटीज में डेट और करंट लाइबिलिटी। वर्किंग कैपिटल क्या होती है, current asset minus current liability. इसके बाद net worth, book value, share holders fund और इक्विटी, इन चारों वर्ड का सेम मीनिंग होता है। क्या मीनिंग है, share capital plus reserve and surplus minus preliminary expenses, या फिर इसे आप कैलकुलेट कर सकते हो total assets minus total liabilities से। फिर कैपिटल एम्प्लॉयड यानी बिजनेस में टोटल पैसा जो लगा हुआ है, यानी डेट और ऐड कर दो आप इक्विटी नेटवर्थ के अंदर, यानी share capital plus reserve and surplus plus debt minus preliminary expenses, यानी इक्विटी प्लस डेट किया अपन ने, यानी टोटल असेट्स में से सिर्फ करंट लाइबिलिटीज हटा दी अपन ने। इसके बाद देखिए GP ratio, gross profit divided by sales, COGS ratio यानी सीओजीएस डिवाइडेड बाय सेल्स, जो कि 100% माइनस जीपी रेशियो करके भी आ सकता है। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो यानी EBIT divided by sales, then operating ratio यानी COGS plus operating expenses divided by sales, net profit ratio यानी नेट प्रॉफिट सेल्स का कितना परसेंट है, यानी net profit divide by sales. Then आपका डेट रेशियो और इक्विटी रेशियो, जिसे आप डेट टू कैपिटल एम्प्लॉयड या equity to capital employed ratio बोलते हो, ये बताता है टोटल कैपिटल में से इस पर्टिकुलर डेट या इक्विटी का कितना प्रोपोर्शन है, यानी debt divided by equity plus debt और इक्विटी रेशियो में equity divided by equity plus debt. फिर डेट इक्विटी रेशियो यानी डेट डिवाइड बाय इक्विटी। इसके बाद asset turnover ratio, turnover ratio में पहले टर्नओवर यानी सेल्स आएगी, sales divide by asset, fix asset वाले में डिवाइड में फिक्स असेट, करंट असेट वाले में डिवाइड में current asset. Inventory turnover ratio में आएगा सीओजीएस डिवाइडेड बाय स्टॉक यानी इन्वेंट्री, और डेटर्स टर्नओवर रेशियो में आएगा क्रेडिट सेल्स डिवाइडेड बाय आपकी डेटर्स। इसके बाद asset to sales ratio, asset divided by sales. Then आपका interest coverage ratio, EBIT divided by interest, जितना ज़्यादा होगा उतना बेटर है। इसके बाद interest and fixed dividend coverage ratio, PAT plus interest divide by interest plus preference dividend, ये भी जितना ज़्यादा होगा उतना अच्छा है। देन कैपिटल गियरिंग रेशियो यानी debt plus preference share capital divide में equity share capital plus reserve and surplus, ये जितना कम होगा उतना अच्छा है। देन अर्निंग्स पर शेयर यानी इक्विटी शेयर होल्डर्स के लिए available earnings divided by number of equity share. Dividend per share, equity shares का dividend divide by number of equity share. Book value per share यानी इक्विटी शेयर्स की book value divide by number of equity shares.
Market price per share यानी इक्विटी शेयर्स की मार्केट में क्या प्राइस चल रही है। डिविडेंड पे आउट रेशियो यानी डिविडेंड जो बांटा इक्विटी शेयर्स को divide by earnings available to equity share holders per share के बेसिस पे डीपीएस अपॉन ईपीएस यानी 100% माइनस रिटेंशन रेशियो। तो रिटेंशन रेशियो क्या होता है? Retained earnings divide by earning available to equity share holders जो कि 100% minus dividend pay out ratio हो जाएगा। इसके बाद डिविडेंड यील्ड यानी आपने मार्केट प्राइस पे कितना डिविडेंड दिया, DPS upon MPS. Return on capital employed यानी EBIT by capital employed और return on equity earnings available to equity share holder divide by net worth या बुक वैल्यू पर शेयर निकालो तो EPS divide by BVPS. Then PE ratio MPS divided by EPS होगा। इसके बाद आरओई कई बार हम मार्केट प्राइस पे कैलकुलेट करते हैं यानी वो एक तरीके से पी रेशियो का उल्टा हो गया, तो पी रेशियो आप निकाल सकते हो वन डिवाइड बाई आरओई करके। इसके बाद मार्केट कैपिटलाइजेशन मतलब total market value equity share holders की जो आएगी MPS multiply by number of equity share number of equity shares या फिर P ratio multiply by earning available to equity share holders. इसके बाद हमने देखा डिविडेंड का इंटरप्रिटेशन, डिविडेंड लिखा हुआ है तो वो फेस वैल्यू पे है, डिविडेंड यील्ड लिखा हुआ है तो वो मार्केट प्राइस पे है, डिविडेंड पे आउट लिखा हुआ है तो वो अर्निंग्स पे है। देन इंटरेस्ट रेट का अपन ने इंटरप्रिटेशन देखा, अगर 100 बेसिस पॉइंट्स है तो इसका मतलब वो 1% है। इसके बाद इंटरेस्ट रेट जब भी क्वेश्चन में गिवन होगी वो हमेशा पर एनम मानेंगे जब तक स्पेसिफिकली लिखा हुआ ना हो। तो ये आज अपन ने बेसिक्स देखा, आगे अपन नेक्स्ट लेक्चर में और बेसिक्स कंप्लीट कर लेंगे, देन अपन अपना सिलेबस स्टार्ट करेंगे। तो ये एक बार आप रिवाइज कर लीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच।